कि अच्व प्रपर्टी तरह को कि अच्व पाँच हैं एक अप लोगों को पता है पाइब कि अच्व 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 सबसे पहले हम पढ़ेंगे income from property income from salary or income from business वो इतना जदा detailed कि वो separate उसका एक अलग वर्क्शाप होता है income from property income tax ordinance 2001 में section 15 में defined किया गया और सबसे पहले हम देखेंगे कि income from property क्या किराया वो किराया जो रिसीव हो चुका है या रिसीव होने वाले का क्या मतलब हुआ प्रॉपर्टी रेंड पर दीवी है टेनेंट उसमें रह रहा है इसमें किराया भी नहीं दिया वह बाद में देगा लेकिन आपका कॉंट्रेक्ट हुआ है टेनेंट वहां पर रह रहा है तो रेंटल इंकम आपकी अक्रूवल बेसिस पर अकाउंट फॉर और देन अगर एडवांस होगा एडवांस होगा तो वह रेंटल इंकम में नहीं आएगा वह आपकी लाइबलिटी क्रियेट होगी और एक्जेंपल आपने फस्ट जुलाई को रेंट एग्रिमेंट एग्जेक्यूट टी एग्जेक्यूट की तो फस्ट जून को आप अपना टेनेंसी एग्रिमेंट रिन्यू कर लेते हैं मजीद 11 मेने के लिए और आपको रंड मिल जाता है थी महिने का एडवॉस कि ड्रीन्यू नहीं करते जो किसी दूसरे टेनेंट को देते तो पहले टेनिंट जो रहके गया वो कितने महिने के लिए ग्यारा मैने उसके बाद जो दूसरा टेनिट आया उसने आपको दिया पिस्टें में कडिया लेकिन में का निकट्छी हो वह वह उसने एडवांस में दिये वह आपकी एज़ लाइबलिटी डिक्लेयर होगा वेल स्टेटमेंट में अधर दिन रेंट एक्षम्ट फ्रम टेक्स अंडर दिस ओर दिन शेल भी चार्जबल तो टेक्स इन देट येर अंडर देट एड इंकम फ्रम प्रॉपर्टी तो एक चीज क हो गई कि इंकम फ्रम प्रॉपर्टी में सबसे पहली क्या चीज़ आ रही है रेंट इस सब्जेक्ट तो सब्सेक्शन 3 रेंट मेंस अनी अमांट पिशीव और रिशेवल बाइदा ओनर अफ लैंड और बिलिंग एस तंसिडरेशन पर यूज और अप्यूपेशन और राइ एनी फॉर्फिटेट डिपॉजिट पेड अंडर अंडर कॉंट्रेक्ट पॉद एक तो पर क्या हमने देख लिया कि जो रेंट है चाहे वो रिशीव हो गया है या रिशीव बादो वह इंकम फ्रम प्रॉपर्टी है वो टैक्जेबल होगा अंडर इंकम फ्रम किया रहा है सब्जेक्ट तो सब्सेक्शन प्री आगे जाके देखते हैं उसमें क्या वो क्या कह रहा है रेंट अब रेंट क्या है यह जो ऊपर लिखाने के रेंट रिसीव और रिसीव और बिल्दिंग ओनर किसी लैंड या बिल्दिंग का ओनर अगर वो उस लैंड या बिल्दिंग को किसी शक्स को देता है इस्तिमाल के लिए और उसके एवज जो भी उसे मौपजा मिलता है वो क्या है इस चैसे चैने अगर राइट तो यूस पास कर दिया तो फिर वो क्या हो गया रेंट इस्टेश हो गया एंड इंक्लूज और आगे क्या करें एंड इंक्लूज एनी फॉर्फिटेट डिपोजिट पेड अंडर कॉंट्रेक्ट फॉर दे सेल ऑफ लैंड और विल्डिंग जो टोकन होता है या बयाना होता है जो के फॉर्फिट हो जाता है किसी वजह से अगर डील कैंसल हो जाती है आपने अपनी प कालिवी थी एक पार्टी से आपकी डीलिंग चल रही थी आपकी डील फाइनलाइज हो गई थी उसने आपको टोकन मनी दे दिया था या एडवांस दे दिया था लेकिन पॉर एनी रीजन वो डिमेनिंग पेमेंट नहीं करता था तो एस पर दे टर्म्स ऑफ दा एग्रीमेंट जो इसने एडवांस जिया था हुआ आप क्या करेंगे पॉर्फिट करेंगे तो जो फॉर्फिट किया है आपने डिपॉजिट वह भी क्या कहलाएगा इसे आप कैपिटल गेन में नही लेकिन अधर को सब्सक्राइब वह भी वह वी इंकम संप्रॉपर्टी में लोगा आगे सब्सेक्शन 3 यह भी हमने देखा था मैं सब्सेक्शन 3 रेंट मेंस तो सब्सेक्शन 3 क्या क्या रहा है इस सेक्शन इम्मोबल इम्मोबल प्रॉपर्टी बहुत ज्यादा ब्रॉट टर्म हो जाते हैं तो सिर्फ ग्राउंड एक ग्राउंड भी होता है औल्दो वह भी चार्ज और टेक्शेबल होता है इंकम फ्रॉपर्टी में लेकिन वह सिर्फ ग्राउंड रेंट कहलाता है वह इसमें वह रेंट में शामिल नहीं है वह ग्राउंड रेंट कहलाता है वह ग्राउंड रेंट कहलाता है छुक्ष हुएिसर stream व्हों व्हों दियुक्स कर देड़ी में वैद रेंग उसक्षण इर कि पुट illness भी डेंट रेंट बीडाउंड ब Sagitt झेंट लेंख अट आनी थैच्छ आग वी टूंट एंग पर रेंट कर फिट रेंट पर气 κरव पर बिल्दिंग तोगेधर विद प्लांट एंड मर्शीनरी एंड सच रेंट शेल बीचारज अबल टुटेक्स अंडर था हैं इसमें इसमें जो है ना ये एक आपको अपनी कंविनियंस देखने हैं कि आप किसमें दिखाना जा रहे हैं आप अपनी टेक्स सेविंग देखेंगे इकजैक्ली बिल्कुल आ गया है इसे लॉगिंट लॉड टीटिया है यहां पर फिर डिसिशन यह होता है कि आपकी प्रिंसिपल बिजनिस एक्टिविटी अगर यह है कि आप प्रॉपर्टीज एक्वायर करते हैं और उस पबिन करता है यह तो आपकी टेक्स ओपिसे अप्सक्व सरय करेगा मैं अगर आपका benefit हो भी सकता है और नहीं हो सकता है benefit किस तरह से हो सकता है benefit यह हो सकता है कि आप उस business associated जितने भी expenses हों गया तो सारे आप deduct कर सकते हैं जबके income from property में expenses अभी भी है अब क्यूंकि normal tax का part बन गया income from property वैले fix tax regime में वह अगलता था अब normal tax regime का पार्ट बन गया है तो अब भी कुछ benefits हैं लेकिन वह limited है limited क्योंकि expenses को limit कर दिया गया है किस तरह से कर दिया गया वह आगे जाके अभी 15 a में देखेंगे कौन कौन से इसमें अलाउट है लेकिन अब सबसे important बात यहां पर यह क्या आ गई कि this section shall not apply to any rent receive or receivable by any person in respect of the lease of a building together with plant and machinery and such rent shall be chargeable to tax under that income from building अब अगर आपने कोई factory premises अगर आपने रेंट पर दीवी है तो वह रेंट कहां जाएगा इंकम प्रॉपर्टी में फेक्ट्री फ्लांट इंड मशीनरी के साथ दीवी है रेंट पे तो फिर वह जाएगा income from other ट्सचिड तो पॉपर के रेंट प्रॉपर इने अमांट इंग दोडिएिश्य अफिर पेसिए रेंट mDT's NDR at Yynnacur Would आए ग्रर एंपर दैंट्री तो बिoudesर एंटिवीश जी थेनिध वह फ्रॉपर्ट इंडीड सह ज फेट चाज अंडर्टी 하겠습니다 यह क्या है तो क्या पूरी की पूरेंगी तो मादर सौर्ट में जाएगी यह कहना चाहरा है कि अगर आपने कोई बिल्दिंग के साथ दी विए उपर क्या था प्लांट एंड मशीन वह बिल्कुल डिफरेंट चीज थी तो पूरा-पूरा उठाके इंकमव में ले जाओं लेकिन यहां पर यहां पर थोड़ी सी टर्मिनूलीज्य डिंट क्याब जो पार्ट तो इंकम इंकमजिर में जो रेंट के प्रॉपर्टी का वह किस में जाएगा इंकमज प्रॉपर इंते सब्सक्शन trash a में यह इसा नहीं होगा वह फिर आपको आजाएगा प्लांटेट मचीनी की अगर आप जिम को लेके देखेंगे क्यों क्योंकि जिम में जो पड़े होते हैं वह उस बिजनिस के लिहाज से उसके प्लांटेंड मशीनरी एंड इक्यूपमेंट की डेफिनेशन में आएगा तो फिर इंकम फ्रम अधर सोर्स में जाएगा यहां पर एमनिटी की बात हो रही है एमनिटी से मकसद यह कि अगर आप बिल्डिंग में रह रहे हैं बिल्डिंग में वहां पर मेंटेनस आता है मेंटेनस में क्या होता है कि एक जनरल मेंटेनस की फीस अगर वो अलग अलग करके दे रहे हैं फिर अगर वो तो जिम की फीस अलग चार्ज कर रहे हैं बहुत अब नई जो के बदले में आप अपने टेनेंट से अगर कोई सेपरेट अमाउंट चार्ज कर रहे हैं तो वह किसमें जाएगा इंकम फ्रॉम अब इसमें किस तरह से इसकी बाइफरिकेशन किस तरह से होगी बहुत अंक्लियर बात बहुत बात हो रही है अब मेरा मेरी प्रॉपरटी रेंट आप मुझे इतना देंगे अब मेंटेनंस अलग होता है कि इलेक्रिसिटी का बील अलग होता है इंटरनेट का बील अलग होता है तो अब आपकी देखना पड़ेगा कि रेंट एक्जिक्यूट किया गया क्या आपने रेंट एक्जिक्यूट किया है कि सारी की सारी इम्निटी इसके साथ है यह एक लाख रुपए अगर सारी की सारी एमनिटीज के साथ है एक लाग रुपए तो तो वो क्या जाएगा पूरा का पूरा इंकम स्वं प्रॉपर्टी पूरा का पूरा वो चला जाएगा इंकम स्वं प्रॉपर्टी में लेकिन अगर आप एमनिटीज के अलग से पैसे चार्ज कर लें कि प्रॉपर्टी का रेंट एक लाग रुपए होगा और यह एमिनिटी इसके पैसे आपने फिक्स ले लिए अलग 10,000 या 20,000 अब पीछे आप कितनी पेमिंट कर रहे हैं उससे आपके टेनन्ट का कोई सरुपार नहीं है और नएट एक कर लिए 20,000 लुपीज क्यों और तो जिसमें चला गिया और Filth और वह किस में जायएगा इंत फूर्स सब्समा बूंगी जो आपके आपके पार लेकिन अब यहां पर तो यह बात आ गई कि अगर आपने रेंट एग्रिमेंट में अलग-अलग अगर एक ही आप सिंगल अमाउंट चार्ज कर रहें वन लग ट्वेंटी थाउजन उसमें आपने रेंट एग्रिमेंट में कोई सेग्रिकेशन नहीं कि और वहां पर फिर आप एमनिटी की पेमेंट आप तुद कर रहें तो उसमें क्या करेंगे अब यहां पर टैक्स प्लैनिंग का अलेमेंट आ गया कि अग्यां कि अब यह आपके ओपर आपके डिस्क्रीशन पर है कि आप आप चाहें तो आप पूरा पूरा हन्रेट इंट्वेंटी थाउजन रुपीज जो है वह इंकम प्रॉपर्टी में दिखाएं और जो डिदक्शन जो पेमेंट्स आपने की हैं वह फिफ्टीन ए में डिदक्शन उसकी क्लेम कर लें ठीक है या तो आप यह भी कर सकते हैं कि आप हंड्रेट थाउजन इंकम फ्रॉपर्टी दिखाएं और ट्वेंटी थाउजन को आप उसमें दिखाएं कि यह अदर सोर्सेज में आएगा औल्दो कि रेंट एग्रिमेंट में क्लेयर कट आपने यह भाउम नहीं किया घया किया यहाँ पर एकस्प्रेयर के पास आपक्टॉनिंग का एक और शूर्सिज में आपक्र लें सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब यह कहलाती है टेक्स प्लैनिंग अब यह आप एक लोग की बाउंडरी में रहते हुए आप अपनी टेक्स लाइबिलिटी को क्या कर रहे हैं मिनिमाइस के लिए वह तो फिर इंकम में जाएगी यह उसके लिए यह उनके लिए होता है कि आपका प्रिंसिपल लाइन ऑफ मतलब आप यह समझ लें कि आपकी बेसिक एक्टिविटी कुछ और है आपका जरिया मार्श बेसिक जरिया मार्श जो है वह कुछ और है अपकी डिपेंडेंसी किसी और सोर्स पर यह तो आपके पास एक एक्स्टा प्रॉपर्टी रखी विए जिसे आपने एडिशनल इंकम के लिए दिया हुए लेकिन अगर आप सब्सक्राइब अब 75 पर संब्सक्राइब अगर आपकी 75 ज्यादा इग्जैक्टली 75 पर संदी नहीं 75.01 परसेंट तो फिर आपका सेलरीड वाला टेक्स रेट अप्लाएब अदर्वाइज आपका इंगम कम जरूर कंप्यूट करेंगे इंकम फ्रॉपर्टी जो है अब उसकी कैल्कुलेशन कंप्लिकेटेड हो गई है पहले तो स्टेट फॉरवर्ड थी जो भी ग्रॉस रेंड है उस उस ग्रॉस रेंड को आप मुल्टिप्लाइब कर देंगे अप्लिकेबल टैक्स रेट से पहले स्ट्ट्टर था 5 परसेंट 7 सब्सक्राइब इनकम के ने एक तो आपकी अपकी अधर इंकम के साथ मर्ज होगी और फिर आपकी टोटल टैक्स रेट अप्लाइब अपलाय हो जाएगा और आप लागी नहीं सब्सक्राइब को मिला जिनकी इंकम प्रॉपर्टी के इलावा दूसरी इंकम जो है वह कम थी और टैक्स रेट जो है वह थर्टी फाइफ परशंट से कम बनता था उनको फाइदा हुआ लेकिन जिनका 35 परशंट से ज्यादा बन रहा था वह मारे गए उनके ओपर इंकम प्रॉपर्टी के भी वही रिट लग रहा है थर्टी फाइफ पर्शंट इसमें इसमें इंकम प्रॉपर्टी के ले रहा हुँ वह तो टैक्टिकल इंकम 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 आपकी टोटल इंकम से 25 पर्शंट कम होनी चाहिए अगर आपको सेलरी का रेट कुछा प्लाइ करना है थे प्लाइकर सबसेक्शन फोर सब्चेक्ट तो सब्सेक्शन फाइब रेंट पिशिवर रेसेवल बाया पर्सन इसलेस देंद फैर मार्किट रेंट फोर्वर्परटी विडिया है वो फैर मार्किट वैल्यू से छार्ज कर रहें। आपको टैक्स किस पर देना होगा पर मार्कित वैल्यू कि एक एरिया है वहाँ पर जनरल रेंट जो है वह एक लाग रुप है लेकिन आप टैक्स दे रहे हैं फिक्ती थाउजन पर आप आप ने रेंट अग्रीमेंट बनाई फिक्ती थाउजन से कि अपने आधा रेंट दिखाया आधा रेंट आप लेते हैं उससे और बाकि आधा रेंट जो है वह आप आप कैश मेर ले लेते हैं एक स्थिक कमिशनर लोन इंपावर नहीं होता एक बियार एक कमेटी बना दिये और वो कमेटी डिसाइड करते हैं कि इस एक पर्टिकुलर प्रॉपर्टी का फैर मार्केट रेंड क्या होना चाहिए लेकिन यह तो वैल्यूएशन के हवाले से बात हो गई फैर मार्केट केंड अमेशनर भी अपने टरीके से फैर मार्केट रेंड कम्प्यूट कर सकता है मैं किस तरह से कर सकता है कि इस एरिया की इंवेस्टिकेशन करके पास पावर के उफ्वेए वह सब्सक्राइब रभाव पाथ के जाओ पर्टिकुलर एरिया की एक पर्टिकुलर एरिया की रेंटल फिर मार्केट्रेंak क्या चल रहे लेकिन उसके बावजूर taxpayer के पास option है पर यह साबीद कर सकता है कि इस लाके कि यह बेशक कि इतनी भी फिर market rent मुझे तो यह रेंट मिल रहा है नेरी property का रेंट इतना ही मिल रहा है मुझे वह क्या options है आप सावित कर दें कि इस जगा पर अशराद है इसकी कंडिशन बहुत ज्यादा खराब है मैंने तो इसकी कंडिशन dwbutya और रहने वाल Britney देने वाले कुए तो सबस्क्राब रहने वाले को . आंज्ञाइस रेंट क्यू लूँ? इसे फ्री में भी नहीं देरा लेकिन नाजाइब नहीं कर रहा है मैं उसके साथ जितनी वह आफोर्ट कर सकता है इसकी जा घुट गेस्ट शेंप से कम रेंड चार्ज कर रहा हूं कोई मना नहीं कर सकता मैं लेकिन यह सारी क्या चीजह हैं कि प्रूफ करने होंगा डिबेटेबला देखें लौ तो यही कहता है लो तो यही कहता है लेकिन अगर इस तरह की कोई अगर आप इस तरह की कोई ट्रांजेक्शन होती है का आपने अपने सगे भाई को दे दी एकनी प्रॉपर्टी वह वाट्सवाइवर रीजन आपके भाई का घर बन रहा है तो उसने आपके तीन महीने के लिए आपका इक्सटा फ्लैट किराये पे ले लिया किराये पे नहीं अब उसकी कोई रेंट आया ही नहीं होगा है तो आप उसके इंकम कैसे कैसे करेंगे और कमिशनर भी कैसे यह पता लगाएगा कि आपने यह प्रॉपर्टी रेंट पर दिये लिए लगा सकता यह है वो रूल्स में रूल्स बहुत लेंदी वह जाते हैं कि आप सब्सक्शन 5 सब्सक्शन 4 यह लोट अप्लाइव फैर्मार्केट ट्रेंट इस इंगूद इंग्ड फैर्लेंड वल्स चार्ज अब टॉट under the head selling subsection 4 shall not apply where the fair market rent is included in the income of the lessee chargeable to tax under the head यह यह कह रहा है कि एक बड़ी कॉर्पोरेशन है उसने अपने इंप्लॉईस को अकॉमोडेशन अलाउंस दिया अब अकॉमोडेशन दी विए इसकी है अब रेंट तो कोई नी जार्च कर रही है सब सेक्शन फॉर क्या कहता है रेंट चाहे आप ले रहे हो फेर मार्केट वैल्यू से कम आपकी वाली बात के जीरो रेंट हो एस पर लौ तो क्या करना है फैर मार्केट रेंट पे इंकम डिक्लेयर करनी है और उस पर टेक्स देना है अब सेक्शन फोर तो यह कह रहा है ना कि अगर आप फेर मार्केट रेंट से कम रेंट चार्ज कर रहे हैं और वो कम क्या हो सकता है जीरो भी हो सकता है अब कंपनी ने अगर अपने इंप्लॉईस को क्या दीवी अकॉमोडे इंकम डिक्लेयर करनी और पर टेक्स देना है सब सेक्शन फाइब यह कह रहा है कि जो सब सेक्शन फोर है वो इस केस में अप्लाए नहीं होगा लेकिन कंडिशनल क्या है यह जो फेर मार्केट रेंट की जो वैल्यू है यह इंप्लॉईस की सेलरी इंकम में डिक्लेयर होना है इनिए लेकी अग्ली के इंकम टेक्शाइबर हो रही है यहां पर अनी का पर कैंडिches नहीं देना क्यों यूश्म इन है उस रेंट पर अपनी इसके पार्ट बनाया और उसके टैक्स एक्समेंट नहीं दिखाएगा जो तो सेली दिखाएगा इस चाहिए वह थो नोई ही की पॉपर्टी को सहरी है कि अभी कोपर्टी के सब्सक्राइब करें और उसको पॉपर्टी इंदम के साथ चुस्पे इस पर इंवर्टिंग करती है इंदम को बन रही है उसको सेल्डी का पार्ट भी बना रही है और सेंसलेस बात है मतब आपने अपनी प्रॉपर्टी के काज़ात क्यों रखवाएं कंपनी में आपको हाउस रेंट नहीं देदी आपके काज़ा तक देती है इस प्रॉपर्टी के नहीं है अच्छा श्राइंड भी नहीं डे रहा जाए था कि में आपके प्रॉपर्टी के लाख वारें अब आपको नंनल कुछ बिश्कारें आपको रेंगें अब तो पैसे देना है तो तो आपकी सेली काई पार्ट है तो आपकी सेली काई पार्ट है गलत कर रही ना क्योंकि आपको यह यह लाउंस देने का परपस किया है क्या हाउस रेंट देना तो हाउस रेंट फॉर एन इंप्लोई इस पार्ट अप्ट आपकी वह सेली इंकम का पार्ट है और दूसरी बाग बिल्कुल नहीं कर सकते हैं सेकंड वार्मेंट की तो वह प्रॉपर्टी है नहीं तो वह उसके विद्धोलिंग एजन्ट वह बनता है जो रेंट दे रहा होता है ठीक है ना जो रेंट देने वाला होता है वह विद्धोलिंग एजन्ट होता है लेकिन दपॉइंट इस कि यहां पर गॉर्मेंट ने आपसे किराये पे थोड़ी लिए कि आपसे प्रॉपर्टी रेंट पे लिए और आप ही को दे तो वह क्या रहा है कि आपको जो तो फिर अब वो जो आपको दे रही है ना आपसे रेंट पे लिए है अजान मुक्त मोले लेकि तो सब्सक्राइब वो कर ये रहें कि आपसे जो प्रॉपर्टी इन्हों ने लिए ना वह उन्ने आपसे पे प्रॉपर्टी ले लिए ठीक है ना उसके आगेंस्ट आपको कोई कैश अलाउंस नहीं मिल रहा थीए ना वह आपको कैश अलाउंस को आपकी किये आपने देदी रेंट पे गौर्मेंट को आपको उसका रेंट दे रही है और विदूर्डिंग एजन्ट आपकी उस प्रॉपर्टी इन आपकी उस इंकम में से टेक्स भी कार्ट के डिड़क्ट कर रही है एस पर सेक्शन 155 अब हो क्या रहा है कि गौर्मेंट की जिम्मेदारी थी कि आपको हाउस्टेंट देना तो उन्होंने वही वाला घर जो किराये पे लियावा है आपकी को वापिन दे दिया इनको पैसे मिलेगा अब वो जो कैश मिल जाए ना वह आपकी सेलरी के पार्ट नहीं है नहीं बनेग इसमें उसको हाउस्टेंट नहीं है सिर्फ मेडिकल मेडिकल अलाउंस आपको ही हो रहे है उसका रीजन यह है कि देखें आपको प्रपर्टी रेंट पे दे रहे होते हैं जब आपको प्रपर्टी रेंट पे देते हैं तो क्या उस प्रपर्टी को आप यूज कर रहे होते हैं आप तो यूज नहीं कर रहे होते हैं लेकिन यहां पर क्या हो रहा है यूज भी आप ही कर रहे हैं आपने रेंट भी दिया हुए रेंट पे भी दीव और को दे देदिती दो तो आप क्या चाहरते हैं तो आप कहीं और जाता है क्या अवच्वीन को तो बैनेफिट क्याया के आप valley पर रहा है कि तो आपकी पर इंकंटी रहे हैं और हिक अट बनेगा बिल्कुल सही बनेगा अब इसमें गवर्मेंट को बेनेफिट है ना है अब यह थोड़ा सा हार्ष है आ अर्फ हार्ष जरूर है किन देखें गोर्वनेंट अपनी सेकुरीटी भी तो देखेंगी ना अपनी सेकुरीटी वो इस तरह से देखेंगी के गोश्चेया आप हीसेbs फेले के आप ही को आप नहीं ना भी करें आप वो प्रोपर्टे किसी और इसा भी हो सकता है न पर मेंट कही ना कहीं तो अपने एक डर तो रहता है ना आपके प्रॉपर्टी के डॉक्यमेंट्स अगर किसी और के पास रखे विए होंगे तो आपके वहमों घुमान में भी नहीं आएगा कि यार यह प्रॉपर्टी में किस लॉप लग लेकिन और अपनी सीक्योरिटी भी तो चाहिए ना तो चाहिए ना कि अगर अगर वह डॉक्यमेंट्स नहीं रखती तो अपने वाले तो इसमें भी करते होंगे करते होंगे आपने का कि पर देने के लिए प्रॉपर्टी मेरी मेरे बाप दादा की प्रॉपर्टी मैं ही रह रहा हूं यहां से किसी को यह थोड़ी पता है कि मैं अपनी और्गनाजेशन के साथ क्या आरेंजमेंट कर लाता है लेकिन वह एक सिंपल एक रेंट अग्रिमेंट भी बन सकता है वह एक सिंपल रेंट अग्रिमेंट भी बना सकती है लेकिन वह क्यों नहीं बनाए अब वो क्यों नहीं बनाया तो लेनी है नहीं तो रेंट एग्रिमेंट से भी तो हो सकती लिए वेश्च शेक निके उपास आ रहे हैं आप अगर किसी और गवर्मेंट और ऑर्गनाजिशन के लावे अगर किसी और आप रीटेटी के डोकुमेंट डेते तो थे नहीं टेटी एग्रीमेंट एक्जिक्ट्व होता ना गवर्मेंट और इंट आजेशन और ले क्यों ने बना तो दे रहे हैं और अलग से भी तो मिल रहा है लेकिन इंकम भी तो डबल हो रही है लेकिन इंकम भी तो डबल हो रही है ना इंकम भी तो से बना रही है ना तो विद्वोल्डिंग तो रेंटल इंकम पर हो रही है ठीक है ना जो आपको रेंट दे रही है उसका रेंट पर इसके रूंट अमाउंट पे आपको उसे बिधोलिंग पर रही है टैस्ट लेकिन जो आपको हाउस रेंट अलांच जो आपको चर्टिफिकेट में लिखके दे रहे हैं लेकिन वह तो रही है ना इनकम दो हो रही है दोनों जगह इनकम हो रही है एक्जेक्टली पूरा रेंड का मांट डраф और नियुक हुआ है पूरा रेंड का मांट डिए मैं और आप पूरा रेंड का मांट डी होगा आवस रेंड आलांस एड लांड स्थे क्स तरह से होती है परसंटेज ऑफ बेसिक सेलरी होगा और उसके ओपर टेक्स अप्लाइब होगा और उसके टेक्स डिड़क्शन होगी होनी चाहिए अगर नहीं होरी तो गलत है क्योंकि बेनिफिट इनको दोनु साइट से हो रहा है एक रॉपर्टी नोंने रेंट पर दीवी है उसका रेंट भी ले रहे हैं रेंट पर देने के बावजूद यूज भी खुदी कर रहे हैं तो दो बैने फिट हुए न चलें सेक्शन फिफ्टीन डिड़क्शन इन कंप्य के इंकम चार्जिवल था है इंकम फिउलाएं अब यह जो हमिंगां ऑ sensors क्या खालत है कि स्टार्व बिज्नेश सेक्शन क्वीचिन डिड़क्शन आडलओं इसी तरहcano आप प्रॉपर्टी में भी पुस्ज डिड़क्शन अलाव पीए ता पहले जब टेक्स नीम होती थी त था उसके अकॉर्डिंग ली एप्लीकेबल रेट अपला हो जाता थो आपकी आजाती कि स्टेट फॉरवर्ड सिंपल था अब पॉंप्लिकेशन आ गई हैं क्यों कि डिड़क्शन दी गई हैं सर्टेन डिड़क्शन नहीं की गई हैं वह डिड़क्शन सक्षेंट 15A in computing the income of a person chargeable to tax under the head income from property for a tax year a deduction shall be allowed for the following expenditures or allowances namely in respect of repairs to a building an allowance equals to one-fifth of the rent chargeable to tax in respect of the building for the tax year computed before any deductions allowed under this section आपको depreciation नहीं है यह एक जनरल अलाउंस है रिपेर्स अफ रिपेर्स टॉप बिलिदिंग अलाउंस मतब एक जनरल अलाउंस आपको दे लिया चाहे आपका वह एक्सपेंस जो है वह 20 परसंट हो रहा हो या 50 परसंट ही क्यों ना हो रहा है आपको स्रेट फॉरवर्ड 20 परसंट अलाउंस मिल गया कुछ भी नहीं नथिंग रिपेर्स की रिपेर्स आपको कितना मिल गया प्वेंटी परसंट ऐसा भी हो सकता है कि आपने रिपेर्स की मद में 50 परसंट से ज्यादा खर्च कर दी हूं तो सुरत में क्या है आपका लाउंस कितना है 50 परसंट लेकिन आपको अलाउंस कितना मिला टेडि eyebrow लेकिन जन्रली इतना होता नहीं है 20 परचंट और फक्वी नहीं होता प्रप्रटि यह रिपेर्स की सुरद ना यह भी मैं है क्यूंकर जन्रली रिपेर्स में आपको आपको क्या देना होता है इस से ज्यादा ज्वें में होना चाहिए अग्ट्र अगर इसके लावा मजीद कोई चीज़ चाहिए टेनेंट को तो फिर वो फुद इंस्टॉल करवाते है एनी प्रीमियम पेड और पेड़ बाइद परसन इंड़ एर तो इंशोर दा बिल्डिंग अगेंस दर रिस्क ऑफ डैमिज और डिस्टॉक्शन अगर आपने उस प्रॉ अगutes, एक इंक ऑउड खारो से इंश्य का अने खारोपरट आप ख्रोर्टी पीडल टीर यंडा करवा टीज अविग्मियम ढभ चक्शन नटी में ईंडि差 पैब अई लोंके आपे तैसतॉं प्राइंट्ट आपो ग। ंखर ट्ल पर वह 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 स्क्राइब पर विल्डिंग जो ती ना उन पर होता हुआ को आइधिंक सो किसी बिल्डिंग पर नहीं किया जा सकता है लब खुले आसमान पर टेक्स कौन लगा सकता है किसी के पास अथॉरिटी निया स्काइट रैपर्स जो होती है वह तो फिर किसी ने कोई जुगार लगाई भी होगी तरही होगी अब लोग सही कहते है ना पाकिस्तान में सास लेने कोई भी टाइक्स है एनी ग्राउंड रेंट पेड और पेबल बादा परसंट इन दा एर इन रिस्पेक्ट लागाई न को ने? याँ पर ग्राउंड रेंट से मुराँ वहाई लिब यह पग रहे होती अपको पता या होँए उधरी सिस्टम यह उता है यह एक लॉप होता है या घाक फोट।ये मेरे va मेरे नाम पर मैंने उस पर बिल्डिंग बनाई फ्लैट्स बनाई शॉक्त बनाई तो मैंने बेज़ती है लेकिन वो में लीज दी करवाखे करता यह मूमन कहां पर होता है यह जो को अपरेटिव हॉशिंग शॉसाईटी को जमीने लॉट की वी होती है को वहां पर को सुसाइटी डांसफर करके दे रही ओती हैं प्रपर्टी थो वह सब सुब्लीज नहीं होती यह सोसाइटी दुव अपने रिकॉर्ड्मनर्ट ट्रंसपर करके दे रही होती है हाला के अब यह इस जो पुगरड v6 को यलीगल का दे लेकिन अभी चल रहा है तो वह पगली सिस्टम क्या होता है कि आपका अपना प्लॉट है आपने उसके बिल्डिंग बनाई और उसके फ्लैट बना कि आपने बेचते हैं मतलब इस प्रॉपर्टी से बाहर अब में इंगे जहां पर अगर कि एक करोड यहां पर इस नुकसान क्या होता है इस में नुकसान कीौ और आपको बेच दिया है लेकिन फिर वी वह आ्पसे हर महीने घ्राउंड रेंट चार्ज करता है बलके जब यह फ्लैट अपना किसी और को बेचेंगे ना तो उस उसका भी कुछ एक जिस अमाउंट पे बेचेंगे उसका भी सर्टेन परसंटेज वह आप से चार्ज करेगा और यह परसंटेज टैन परसंट से लेके 50 परसंट तक भी होता है लेकिन तो वह मार्केट वैल्यू के साथ पर वागे जा रहा होता है तक जाता रहेगा जब तक वो पास जाके यह ट्रांसफर के पास जाकर के पास तक क्या क्या देगी राव के चार्जिज आप पे करेंगे सुसाइटी अलग अपने पैसे लेगी आपको नोसी देने के कि हाँ भाई अब यह सुसाइटी से बाहर हो गया यह आपको सरेंडर कर दी गई प्रॉपर्टी अब आप इसकी जाके क्या करवाएं रिजिस्ट्रार के पास जाके सब्लीज करवा अब यह जो रेंट मिल रहा है इसको ग्राउन रेंट मिल रहा है अब यह लीटर है या नहीं कि अब इसके में तो कराऊंगा तो मानेंगे वीडियर से नहीं मानेंगे क्या हुआ हुआ है देखें एक अगर कोई एक एक्टिविटी लीगल है या इलीगल है उसका इंकम टेक्स ओर्डिनेंस से कोई तालुक नहीं नहीं शराब बिजने अगर आपके पास लाइसेंस होता है देखें इलीगल बिजनेस क्या है आपने क्रिप्टो करणसी में ट्रेडिंग कर ली इलीगल एक्टिविटी है लेकिन आपने ट्रेडिंग किया आपके पास इंकम जनरेट हुई है आपको लेना है आपको क्या लेना है आपके पास सोर्स तो है नहीं आपको श्रॉली आपको क्यों बेची आपको आइफोन चाहिए था आपने आइफोन खरीद लिया किड्नी बेच के आइफोन आपको डिक्लेयर करना है अपने वेल स्टेट्मेंट में आप उसको एडवांस दिखाएंगे हमेश्रा एडवांस दिखाएंगे हमेश्रा एडवांस दिखाएंगे चलता आप तक प्रपर्टी नहीं दिखा सकते क्यों के टाइटल डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है आप उसको अपने प्लॉट लिया हुआ आपने लिया वाए लिया वाग्या आपने अभी किस्तों पे लिया वाई आपकी 80% इंस्टॉल्मेंट्स हो गई है 20 परसेंट अभी आपकी बाकी है जब तक आपकी 100% इंस्टॉल्मेंट नहीं हो जाती पहरियार टाउन आपके नाम पे वो प्रॉपर्टी ट्रांसफर नहीं कर देती तब तक आप उसको अपनी प्रॉपर्टी डिक्लेर नहीं करते हैं आप क्या करेंगे जो 80% इंस्टॉल्मेंट्स आपने दीवी हैं आप उसे एडवांस अगेंस्टॉपर्टी रिख्यार करते हैं एनी अधर एसेट्स में जो एक बॉक्स होता है नहीं है अब पैरिया टाउन है पैरिया टाउन में लीज नहीं है लेकिन बैरिया टाउन इस आपको ट्रांसफर लेटर मिलता है तो वह डैट इस सफिशन्ट इस्टैब्लिश और टाइटल लेकिन इस सूरत में कि वह और राइज दो अब यहां पर बैरिया टाउन में जो है सबसे बड़ा प्रॉब्लम में यह इस अब बड़ा प्रॉब्लम के दाउन इस अप्राइवेट लिमिटेड लिमिटेड लिए अधि गो पर इसके आपस सब्सक्राइब अबिलुद्धं ङए टाउन लिमिटेड नहीं ही ऐघ्रिया टाउननेमिटेड लिमिटेड उपसे लुप इस नुद्ट तो प्रांस फर्णव में घया टाउन्ट Millennarde में बैहिया टाउन और उनके बच्चों की नियत खराब हुई तो बैरियर टाउन में जिसने प्रॉपर्टी ली वे वो क्या हो गई जिसने ट्रांसफर की है वही मर गया लीज नहीं हुई तो अगर उन्होंने लीज करवा ली अपने प्लॉट ले लिया बैरियर टाउन से डांसफर करवा लिया अपने नाम पर अपनी उस प्रॉपर्टी को मजीद सिक्योर करवाना चाहते हैं तो आपके पास ऑप्शन क्या है आप बैरियर टाउन के पास जाएं उन्तों कहें के भाई यह मुझे आप एनोसी दें मेरी यह प्रॉपर्टी रिलीज करें मैं इसकी रजिस्टार के पास सब लीज करवाना चाहते हैं इस प्रॉपर्टी दें प्रॉपर्टी उसकी लीगल है वह तो हो सकती है लेकिन मेरे चाहल से बॉला एक और दजीए और असलिए अचले नहीं है अगर उह करते हैं तो हाट में कर सकते हम सकते हैं लेकिन वह पॉर्ट में केशिकर सकते हैं कि प्राइट प्राइब लोकि ट्राइब लिए तेज्ट के लिए अगेंस लिए प्राइबलेटी क्रिएट आप आपके नेट एसेट की वैल्यू तो कम हो जाएगी ना क्या मैंट एसेट की वैल्यू कम भी नहीं होगी अगर आपने अगर आपने लॉन लिया है अगर आपने लोन या आप यह कहले देखे इसने फिर दो सिच्वेक्शन किस तरह गए एक तो यह कि आपको बैंक पहले पैसे देगा और फिर आप घर खरी देंगे और उसके डिप्मेंट साफ बैंक फ़रेंगे तो उस सूरत में क्या होगा कि पहले आप बैंक से लॉन लेंगे तो आप लोन दिखाएंगे एक क करोड़ लाग रुपए का मैने फ्लैट ले सब्सक्राइब ले लिया तरह लाग रूपाश कम होगया एक लाग रुपए आपकी लाइबिलिटी क्रेट हो गई आपके पहले आपके पास पीचलाग कैश में था अब वेखलाग वीचलाग पापकी प्रॉपर्टी आगेंस में एक करोड की लाइबलेटी के लेगें जैसे पेमिंट जाएगें वेटोड जाएगें एक अप्रबटी ने प्रॉपिट पेड और पेड बाय परसन इंड़ एर और अन्य मनी बॉरोड इंक्लूदिंग बाइव ओफ मॉर्टेज तो अक्वार फंस्ट्रॉड रेनोवेट एक्स्टैंड और री इंस्ट्रॉड दाप के नोगें कि आपने अ कि प्रॉपर्टी से लून लें ग्यूम मॉन्टेश दमार के शपान के ति अ हम प्रॉपर्टी को खाल दिया को अ मैं पर क्लandial आप बैंको इंस्ट्यालमेंट एकांनेbie दूसरा इंट्रेस्ट का पार्ट है वह आप क्या करेंगे करेंगे अपनी इंकम प्रॉपर्टी तो इंकम फ्रॉपर्टी है ना इंकम फ्रॉपर्टी में से एक्सक्राइट अवेलेबल था वो फटम हो गया वह वह आप एक पर देडिया यह जो परॉपर्टी है ना वुपर्ट का प्रॉपर्टी हुपर्टी अप्रॉपर्टी है वी इंकषगे वी डंस ब federalतних था इंकम इस पे हम घर बनाते हैं और इससे रेंट पर दे रहेंगे लेकिन मसला यह के मेरे पास है वह घर बनाने के पैसे मेरे पास है अब ठोड महिंगा होता है तो धर प्लॉर्ट ही तो महिंगा होता है यहिए बॉ souvenir कि ज़दा प्रिंड हैं सब्सक्राइब करते हैं आपने से लोन लिया लोन भी नहीं कहेंगे इन्वेस्मेंट लिया आपने इन्वेस्मेंट से घर बनाया और घर को किराया पर देदिया अब आपकी जो सब्सक्राइब करेंगे वह सकता है तो आपने क्या किया धर बनाया और किराया पर देदिया अब रेंट आपने शेयर कर लिया तो रेंट कौन ले रहा है इंडिवीजुल ले कौन रहा है इंडिवीजुल प्रापर्टी किसकी है इंडिवीजुल की ठीक है इस इंडिवीजुल की तो वह इंकम भी पूरी की पूरी जो रेंट है पूरा-पूरा उस इंडिवीजुल का होगा हाँ अब जो रेंट का शे तो अगें टेक्जेबल इंकम क्या हो गई वही जो इसका शेर है लेकिन प्रेजंटेशन में डिफरेंस आगया प्रेजंटेशन में इस तरह से आगया कि आप इंकम रेंट आप पूरा दिखाएंगे और जो को आपने शेर दिया वह आप डिदक्ट कर देंगे डिदक्शन में देखेंगे अपार्ट रॉं पहला को सब्सक्राइब करेंगे वह देखें जब कोई इंवेस्मेंट करता है है ना एच भी एपसी आपके साथ इंवेस्मेंट कर इसमें देखेंगे एक्सक्लूडिंग दर रिटर्न अफ टेपिटल इफ एनी अप्रिसीएशन डशेर अफ शेर इन रेंट एंड शेर तो अप्रिसीएशन इंड वैल्यू अप्रपरटी अब एपसी आपके साथ एक कम यूँ होगा कि कि ओवर और ग्लोबली जो रेंट मिलता है ना वह प्रॉपर्टी की वैल्यू का मैक्सिमम मैक्सिमम फाइव परशेंट होता है इससे जादा नहीं होता है तो लेकिन आप यह कहेंगे कि जो प्रॉपर्टी है उसमें मेजर पॉर्शन भी तो सिर्फ प्लॉट का है तो प्लॉट तो मेरा ही है तो HBFC कितना ज्यादा कि अप्रिसेशन इन वैल्यू का शेड क्यूं मांग रहा है कि मर्दी वह मांग सकता है अगर आपको चाहिए तो ठीक है वरना आप अपने पैसों से बना लें टेक्स्पेयर भी किसी वजह से जाता है ने Hz किूं जाता है क्या रीजन यह होता है यह फाली प्लॉट है कि Tom explorer तो दिखायेगा ठीक है अगर मैं इस फिर बना के बेचाएं तो मुझे जजादा पैसे मिलेंगे कर बनाने कि मेरे पास पैसे नहीं आफ् Bean किया बनाई आपने स्की मी यह बनाई कि यार यह जो भर में बना लेता हूं और तो किराया आएगा ना उससे मैं एक तो 50 पर्षंट तो HBFC खुदी ले जाएगा और जो मेरे शेहर का भी जो 50 पर्षंट रेंट या वाटसॉवर पर्संटेट इसाइड होता है वो मुझे जो मिलेगा वह भी मैं क्या करूंगा है कोई वापिस कर दूंगा एजा रिटान अगेंस कैपिटल इंवेस्ट मैं तो विदिन त्री यह मेरी कि एजबी एफसी के पैसे भी वापिस हो जाएंगे और मेरी वापर्टी भी बन जाएगी वगएर किसी एक रुपया लगाए अब यह जो तीन साल तक एजबी एफसी आपके पास पैसे फसा के रखेगा सिर्फ रेंट में उसका रिटारोई क्या बनेगा कुछ भी नहीं तो आप से कहेगा कि भाई यह जो तीन साल में इस प्रॉपर्टी की वैल्यू जो एप्रिशेट होगी इसका भी तो शेयर दो आप वह भी देंगे उसे खुशी खुशी देंगे क्या भी ले लो है आउट फ्लो होगा वह तो जब आप प्रॉपर्टी बेचेंगे तब आपका कैपिटल गेन आएगा ना वह तो बात की सिचुएशन है बात का सिनारिय अभी तो आपका आपकी इंटेंशन क्या है यार बगैर जेब से एक पैसा लगाए इस प्लॉट्स पे मैं घर बना दो आपका भी काम हो गया एच भी आपको भी इंकम मिल गई उसकी इंवेस्मेंट सिक्यूर हो गई और इंकम भी जन्रेट हो गई ऑपकिल करा दो अबंटर 8 लिन्रेटिंट लुट वुटुट था ते इंटरी इंटलम्झच जिक्य घ्ड कर दो था इंटर इंधर 21 व Bowl अबंट शचेंट अपकिल इंट अश्यूर्णेशन फर इंट श्यूर्ण श्यूर्फिटन ऐ है exercise exercise our pack our ड़िब टेव Mhm यहां पर क्या है कि आपने पुरी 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 प्रॉपर्टी अपके पास एक प्रॉपर्टी थी आपने उसे रेंड पे देना था लेकिन रेंड पर देने के लिए उसे Quindi फ्रकोंच करना था एक देक लिए पțiर लिया इखाट तो इस aumento के लिए लिए जो आपने लिए था यो आप पेकर में वो था इसमें उसका स्कोप बढ़ गया दिक इहां पर अब सुब्जक्ट तु मोड्गेच और अधर कैपिटल चार्ज कि यहां पर सिर्फ मॉट्गेज की बात हो रही है आप कह सकते हैं कि इसकी अलग से जरूरत नहीं थी क्योंकि वहां पर भी मॉट्गेज का वर्ड आ गया है इसमें इसमें क्या है इसमें आप पूरी वर्ड बढ़ें एनी प्रॉफिट पेड और पेडल बाइब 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 परसन इन एर और एनी मनी बोरोड इंक्लूड बाइव फॉट्ट गेज थी ऑफ मॉट्गेज तो एक्वायर फंस्ट्र रेनुवेट एक्स्टेंड और है अब यहांपर क्या तहब आ गया लेकिन आपर क्या है कि मनी बोरोड फो अंपर क्या मनी वॉडरोड मनी आपने पैसे लिए उस मैसे से प्रॉपर्टी एक्वाइर की या टें स्क्रठी या िट्थंटी या टेंस्ट चिपिया कुछ बहुत deze कि यहां पर क्या है विर दः व्हरपर्टि इस सबजेक्ट तुमाज़ और अजर कबि़ेटल चार्ज अठाओ धा मांट और इंट्रेस्ट पेड़ेड 60 मॉझिज और चार्ज़ यहां पर वह प्रौपर्टी के सब्जेक्ट ए मतलब कि प्रौपर्टी खरीद ीडी English प्रोपर्टी हरीदी ही बैंक ने कि डान को डिदक्षिन अवेलबल नहीं है डिदक्षिन आप ही को वेलबल है क्यूंकि यह प्रॉपर्टी मेंक के नाम पर आपने हैं दोगेज की मतलब के गिरभी रखा दिया वह बैंक की प्रॉपर्टी तब तक जब तक के आप अपना वो पैसे बैंक के वापिस ना कर दो हाँ mora less से मैं तो डिटेल्ट में जाएंगे तो डिफ्रेंस आपको नज़र आएंगे लेकिन इंड ने इन आपको इस्तिमाल करने के लिए अब आपने सब्लेट कर दी कि आपने क्या किया सब्लेट कर दी और आप अब इनकम एप आप अब आप आप अपकी बात करें कैसे बन गया सब लैटिंग होती है रैंक मुझे रिंट पर दी मैंने आगे सब कर दी होती है उसमें अपके जो मॉट गेज डॉक्यूमेंट से उसमें इसा कोई क्लॉज ना अगर उसमें आपने सब कर दी अब प्रॉपर्टी रेंट पर कौन दे रहा है आप दे रहें सब यापने और फिर आपने जो मॉट गेज में जो इंक्रेस्ट का पार्ट है वह आपकी इनकम फ्रॉपर्टी से में उसे क्या होगा यहां पर यह दिफरेंस नहीं यह एक्शुल बेसिस पर होंगे जो आपके अपके पास एविडेंस होना जरूरी है एक्शुल बेसिस पर यहां पर थेश्वोल्ड यह क्या किया रहा है एनी एक्सपेंडिच नॉट एक्सीडिंग 4% of the rent chargeable to tax in respect of the property for the year computed before any deductions allowed under this section मतलब 4% किसका बिफोर डिदक्शन यह जो ओपर डिदक्शन दिए गी ना उनको उनसे पहले उनको डिदक्ट किये बगए लास अमांट जो आपको रेंट मिल रहा है उसका 4% paid or payable by the person in the year wholly and exclusively for the purpose of deriving rent chargeable to tax under the head income from property including administration and collection charges यहां पर क्या आपने प्रोपर्टी रेंट पे दीविये ना प्रोपर्टी ज्याद ज्याद आप क्या करेंगे आप बोट लगा देंगे बैनर लगा देंगे फिर भी कोई नहीं आता आप क्या करेंगे इसी रियल इस्टेट यजर के पास जाएंगे वह आप से क्या लेगा को कमिशन लेगा को कमिशन अलाउब अग्रेट अध्यां से लेकिन यहां पर वो पर्सेंट ऑफ वह आप से एक महीने का फिर भी वो ज्यादा ही बनेगा फोर परसंट से तो ज्यादा ही बन रहा होगा एनी एक्सपेंडीचर पेवल बाइदा परसंट इन टेक्सियर फोर लीगल सर्विसेश एक्वाइड फॉपर्टी और एनी सूट कनेक्टेट विद प्रॉपर्टी इन पॉर्ट में के चल्राइब प्रॉपर्टी तो उसके टाइटल्स को डिफेंड करने के लिए आपने वकी पूरी पूरी इसमें कोई परसंटेज आपको ट्रेशोड नहीं दिया हुए अच्छा इसमें यह जो प्लॉज है इसमें और भी एक्स्टेंस हो सकता है रेंट कलेक्ट करने के लिए आपने एक आदमी रखता हुए अपने एक आदमी रखता हुए आपने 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 एक आदमी रखता हुए आदमी रखता हुए आदमी रखता हुए रखत tenant has vacated the property or steps have been taken to compel the tenant to vacate the property and the defaulting tenant is not in occupation of any other property of the person अगर कोई रेंट आपको मिलने की उमीद नहीं है आपको रेंट अग्रेंट तो बना हुए ग्यारा महिने का रेंट आपको मिला आठ महिने का बाकि तीन महिने का रेंट आपको नहीं मिला तो जो तीन महिने का रेंट आपको नहीं मिला वो क्या करेंगे आप तेरिकें वो तीन मेने का रेंट जो आपको नहीं मिला जो आप आप आपको लगता है कि अब नहीं मिलेगा बहुत तो होगा इक साल गुजर जाने के बाद होगा नेक्स इयर में वहाओ और इग्जमपल आपको आपने ग्यारा मैने की रेंट की थी आठ महीने का रेंट मिला था बाकी तीन महीने का रेंट चार महीने का रेंट आपका रिसीवेबल था आपने रिसीवेबल के तौर पे इसको इंकम डिक्लेयर करके उसके टेक्स दे लिया था बाद में जाके आपको पता चलता है कि भाई ये बंदा तो डिपॉल्ट होने वाल तो अगर आपने विकेट करवा लिए और उस टेनेंट की के पास आपकी कोई और प्रॉपर्टी नहीं यह रेंट पर यह दो कंडिशन्स अगर मीट हो जाती है तो फिर आपने जो पिछले साल में जो चार महीने का रेंट जो आपको नहीं मिला आपने इंकम डिक्लेर की थी न तो कि करी फॉर्ट का फूर्वीजन नहीं है तो अधर से किन ओली नेवल स्टेप्स तो इंस्टिटीट बीडिए पर देडिगरी अपेड रेंट और है डिजनेबल गांट तो बिलीब अट लीगल प्रॉजिदिंग वोड़ी उसलेस दूस्री कंडिशन क्या है आपने लगरां यह हो तो भी आपको कहीं रेंट बनता है एक लाह कुल भी निया वी तो उस सूरत में यह प्रोव्यजन आपका एक्लिकेबल पोसकता है दा एंप्रेट रेंट विन इंक्लूदेड इन इंकम फॉप पर्सन चार्ज़बल टॉटेक्स अनड़ इंकम पर फॉपर्टी को देख्ट इन इन विच थे रहें विए पेड पाइड विए पाइड निकाल दिया तो तो फिर आप रेंट पू आपके पास पैसे आई ही इतने होंगे अगर कोई आपका आड़िट करेगा भी तो वह करता रहें बैंक में आपकी डिकाज़िटी सब्सक्राइब ने की होगी अग्यारा महीने का बना लेकिन आपके पास रेंट आया ही आठ महीने का होगा लाइट आंग कर देना वह अग्याराइब आपके है गु़ाइब अच्छा ऐसा है धिर लेकिन तो ले लेटे हैं जमात करा लेंगे अपनास कुझ ध्यूंत ख़आ लिए आपके तो सक्वीन आपकाट अवालchemी ते टाइके ली नावब पार के लिए टाफ प्रिशम अपनावाब वीकाटनर मुडंग का लिए इसकी जो यह विंग जैने इसको स्विंग पर रगए नहीं तो थोड़ा तेम्ट्रेक्टर ऊपर रोगा है इसको चलने तो इसका फैन चलता रहा हुआ section 16 non-adjustable amounts received in relation to buildings अभ यह क्या नहीं बलाया देखे हैं where the owner of a building receives from a tenant an amount which is not adjustable against the rent payable by the tenant the amount shall be treated as rent chargeable to tax under the head income from property in the tax year in which it was received and the following nine tax years in equal proportions जिसको आम लप्सों में आप security deposit क्याते हैं जब आप कोई property rent पर ले रहे होते हैं तो एक तो आपसे ओनर लेंड़ॉर्ड आपसे चार्ज कर रहा हो तो एक लेता है advance rent के तीन महीने का advance rent देतो फिर वह आपसे लेता है security deposit होती है वह आप security deposit इसलिए रखवाते हैं कि अगर आपने मेरी ordinance 2001 का section 16 यह कहता है कि बेशक्त वह जो security deposit है वह आपकी income नहीं है अब यह security deposit लिया है owner ने यह उसकी income तो नहीं है क्यों क्योंकि यह को क्या करना है वापिस करना है एक्जेंपल अगर ग्यारा महीने में tenancy agreement वो रिन्यू नहीं होता expiration पे टेनेंट छोड़के चला जाता है तो तो ग्यारा महीने में वह आपिस हो जाएगा security deposit लेकिन इंकम तो नहीं है लेकिन इंकम टेक्स ओर्डिनेंस कहता है कि नहीं कि जो security deposit आपके पास है बेशक्त आपकी income नहीं है लेकिन for the purpose of this ordinance इसका 110 आपको हर साल इंकम का पाड़ बनाना है और उसके टेक्स देना है इसकी example जम देखेंगे where an amount here in after referred to as the earlier amount referred to in subsection 1 is refunded by the owner to the tenant on termination of the tenancy before the expiry of 10 years no portion of the amount shall be allocated to the texture in which it is refunded or to any subsequent texture except provided for in subsection 3 atravies इससे डिद्वाइब क्या कि लुजभ लुब्ष चुशन के अगले पांच साल क्यों का आपने को अगले पांच साल क्यों है कि अगने आपने एक प्रॉपर्टी रेंट पे दीवी थी सेक्योर्टी डिपॉजिट था एक लाख रुपए अब लोग क्या कह रहा है वन टैंथ आपको दस साल तक वेश्तन आपको टैक्स आपकर देकर तेगां चार साल आपने करदी तो दिखाएंगे निस दृपर्टी चडिह नहीं रेंट पे तो शेक्योरिटी डिपॉजिट नहीं तो अगले पांच साल की कानी को यहां भूल जाएं यहां पर सिर्फ जिस साल खतम होगई वापिस कर दी वहां पर बात खतम होगई जो पिछले चार सालों में आपने उस पर टेक्स दे दिया वह दे भी आ खतम बिल्कुल सई है और से नोटीस जिस भी आता है तो अब इसमें आपके पास इंट लोग नहीं है अब वेल्थ में वेल्थ में आप टेक्सवी वेल्ट लिकंस लेशन मा दिखा रहोते हैं जिकने बलिंकम इतनी इसमी और फिर वाली इंकम इतनी अधर इंफ्लोज इतने तो आपकी टेग्जेबल इंकम जो है वह तो इस केस में ज्यादा आरी होगी 12 रुपे रेंट और एक लाख रुपे का 110 रुपे सिक्योरिटी डिपॉजिट अभी एक्जेम्पल ले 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 लिए कि कोई अलाव नहीं बारा लाख रुपे पूरी इंकम है आपकी टेग्जेबल इंकम क्या बन रही है बारा लाग दस हजार लेकिन इंफ्लोज को आपके बास बारा लाग के हैं तो यह दस हजार काऊंगे अधिन इन नहीं मैं वेल्ट रीकंसिलिएशन की बात कर रहा हुए एडवांस को छोड़ दो नैं कह रहा हूं कि आप जो वेल्ट रीकंसिलिएशन में इंकम दिखाते हैं कि मिरे पास यह इंकम आई अब आपकी टेग्जेबल इंकम कितनी बन रही है बारा लाग दस हजार पास जो कैश आया है वह कितना है बारा लाग पूरे बारा लाग रुपए जो एक लाग रुपर सिक्यूरिटी डिवॉसिट है वह तो आपने पूरा पूरा इसको लिखता है हो है ना यह जो दस हजार रुपए अडिशनल इंकम आपने डिक्लेर किये जिस पर आप टेक्स भी दे रहें इसका कोई कैस्तों नहीं आया यह पिर आप अधर ने डाला तो यह एड़ेस्मेंट्स में डालेंगे तो अभी एग्जेंपल जो आपको जो वन आपको जो वन फिफ वन फिफ जो आपको रिपेर मेंटेरेंस मिल रहा है इंकम फ्रॉपर्टि में इसके अगेंस आपने कोई एक्स्पेंस तो आपने कोई किया ही नहीं है अब आपकी इंकम क्या रही होगी एक लाग रुपे थी ट्विंटी परसेंट अलाउंस मिल याशी अजार रुपे लेकिन आपके पास कैस्ट ना याशी एक लाग रुपे तो इंकम क्या रही है असी हजार कैश कितना है एक लाग रुपए तो बीस हजार रुपए कहा जाएंगे अधर इन लोग यह पांच साल पे कह सकते हैं तो हर साल आपको मिलेगा हर साल आपको मिलेगा और इंकम का है ना यह जो होता है है अलग चीज़ नहीं होता है रेंटल इंकम इतनी नहीं है इतनी नहीं यहें oh और डेपरेसियसं तो है निना कोई इसमें तो है निना depreciation का कौकूइ निए नहीं है लिक्वा के गरिव चर्णों तो एक आकाउंटिंग डेपरूशियसेंट लापी और इसाटेंट बंधिशाटक लिए टेट भी से Team को लाइविग है कि अमगार्व कि ए एक दो कि अवंगतरों किन शॉजर नॉरनगे धन को है अजमें को Himalний यह ED वर 세घेंगर। कर दो एक जड्ने को हैं तो अच्छी ने को बूपते हैं इपाइद्टेजिए अच्छी में अगा जो पिलिए जो थो नहीं से नहीं, वाए का लिए जैंग देखादि है। यहां जा पुद्धिए जो कर दो निखें अज़ें ऊपते हैं अजयी हो से इसको पीजया है। जो पो जो जो अगो पता है? मैं जो कहल एक्ख कर दिवाल माश जो कहते हैं। और देअर सुकूल निहां सत्री है। है कि यह एम सह Σकते हैं तुसारियं। मंदिवाैं तेहां करने हमाने ? मंदिवाल में कि अभषी में लुटव सानल खरा हैां। मंहें थी लुटवान। अजी का शे लगकी. बुर्श में कि अको प्हर की इसकाना का इंदा थै तुल पर भेले लेख में असरे Cinema की से अधित है कि अधिन पुर्स थे आता है थो पुरा कि आधा आपकर तुम कीओ में देगा अधिकर अवाना फ३़ए गाता थे अब प्रहस कुगेगा Church को जाना ओणाना कि तो जाना है, कि अश्र और सुन में की बश्कूर्स के आपको एड परव बड़ दाना हो तो जानए नियुक्त वादर शो यह वयूद भी गिन की है तो मैं पूसीर न केहा दॉरूराँ की का एक दूरूररियह इसे सारी पीन तो. कर सारी किर飯, समें। तरह एक देक किने तावोय कही सारी वहाएल मिटक का इसे तरहूर भीन beide। अच्छिए, हमाई उतले हो जाता है। कि अचिए, हमती भी पूदू को जो करें। खुर कितलो खुर एचसे हो जो यहां तो चाहिए है? तो जो एफ़ाज करें खाई करें कि वरह हो चाहिए? तो जो एक मिल्चान, तो जो जोब से आपसी आपको यहीं तो जाप It is a खुझी है हाँ जो क्यों शुझी जो खाई कि रही है में प्रस जोखता है सबने दिए खरने कि बोगों नहीं एकुछ निया जापके सब्सक्राइए उडाबटार्गार सुष्टरा इस पोणे ते इस पोगने तोरी ओलेगे तोरीजिए पिर नायवारा थाकिया अगुछ अधिए लिवान जानां इस अधिक वहता थे जोंदेडाएं तोरीजिए ने अभी जहान बार चन्माना वो है न हमीलों दो पूँगे को अभी भी नहीं पेगी रही गाया ऊओ लिगन भाल इने को देगी फॉर्मिल का पजया जया गो उप गया है उससे हमारे परते खर्टेशियर नहीं को जहाने इन तरफे तो मेंदना दटिकिनिया में अगाला इनने देखिए इसको गहाल देखे आप सर्वेनि पासे हैं सब्सक्राइब का इन कि अदर जानी की अधिश्ट कोई खांग कि आद है इस तरह दोड़ा कर दोड़ा इस तरह दोड़ा कर दोड़ा है इस तरह दोड़ा कर दोड़ा कर दोड़ा है इस तरह दोड़ा कर दोड़ा है इस तरह दोड़ा है इंभाखिक जो घराखिए करते हैं जो अधने रगेंगी हैं जय को भी प्रह देखने एक जिक अशने क्मीश की से लिए प्रहु आपच के एगें और अब रिए बोदुद्व जैंगा इंग के इंद्र के वेढ़ेंगा है और अब जाकर देला ने इसन दवाझ सो भूजाए नित जोए नितर रिधु होगे हैं हैा प्रभ बखेंगों है वीधर उतर है अब विलेगा हैँगेज्ट में के तुछे अधने जोगए, पशनने में लिएकता, ऌधने नो良गेश्ट अता pa तो मैर रोख रञजरे लियो चला है राज़े या करेंग निए चला है कंस अ मैं फिन्गई जीने तो प्रिक्षेश बड़े पर दिस प्रिक्षा भी चल रहे चाटे पीश प्रेश वेऊ तर्फेश। यारा वारा पेस्ता तोने काना जो कि आगे अगे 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 आगे अगे अगे आगे अगे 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 मर लुषनिं तक निक आयं नहीं जािंग आडिना मिए मतेशन कमा अ Spe Scripture me Syear नहीं तक में CKrelated करनी से अ कि कि अ मतनी उपी मैं के आशाओ निए नहीं झाल मत और्लब शाओ और वह दो जेस कि अ तो इसे सबस्केशलेघ़ है नापी मेरे फिर कोई परप्सकारा नहीं ब करनाने अचाना दो जो जाए है वे नापी परप्सक्राइ़ परड़ जा रहेट कि वोर्य ग्योंतार यह वे लोगता मैंने अधियागाई यह एही एपने महत देखें तेखें से राइख. थादरशी एकराइख हो थेखेंगे पर उपाद है लिए को यह इन लिए बाद ही नियुगें । जो मेरे सामने के लिए सामने की रहते हैं प्रस्रिंगार हो ना से सीपलिए. व्हेतन गातरीय चैन्टें जैन्टें तदारा रपर टेपकाशी हुआ और टुझाएं के आवकेश के होगे जोग वहां जोगा हुआ जिए है। तपा की वाज एक इस लहां गागी ते अपनों किया हुआ गचाशना है। अब शब सोता है दो यहाद पहला चुटाए एस जो सुटार निद खाला दो आना दो पिजिए प्रेट रहत कहलों कि लोगेद्ग नियुटी ते आकलंकि पना रहत कुछवार बाख प्रेंगा प्रेंग टेफाला दो अए अई तो ए उन्द था कर गट्या प्रेंगाद फिम् युटर वैटे मारत इन मिड्स को रहिभ सबी करते हैं अचा हिग एप सिर्फोटी ज्रिखेस करते हैं तुर करें ज्लेध जी नहीं करते हैं को खिचते हैं करते ही लें कि अच्छल क्या क्विश पर है ज़से के सब्सक्राइब सेब्सक्राइब करें एक दिते तफिस्नें के दो करेंगे ऊधिल लुटूटिया। ज़िए उसे किली साथा हूँ, किला समय ही सुटूटिया शुटूटिया कि शुटूटूटीब करेंगे। सरक घठार सेघरडर सोसा के पालागल दिना रहं है विव में सकतर घठार वही ना है सब्सक्राह justeं करना कौता है भोष केश्ठार सुबस्च जा का कोको सन सपफिए। शैंथा है क्कुषिए जो हिए विए किया के होरा सम तरह को कर दो सब्सक्राइब नुम्हार जार सिर्ट अजेत में लुक्तर है। यह जपिन वी कमझें ही वार कि लूंक्टरी में वीलिग वीलिग चानी ही। जो से दो से लंचल वर खुटाइब की छिव्यार्ड़ में राज चाहिए। कि अनुछ में वीलिग अजिए। मुष्रा इसका अगड़ा है कि अप्षु के सुफिसर एक स्पार्टाइब हो यह इसके अदर कराती पाफ स्वंगर स्पेश्प वान भी से किसा और इसके एक घ्रतिर संगर्थ के जेश्प जारा हुट है जो इन भीन करता है, स्वाज़ट वो स्ट्क्रक्सियों में दिल विस्म निपी उटता है, तरी में करें करने शर्साट कुछ सौनी हो प्रश्टे जाज़ना है, गाल उटचा इश्ट उटता है, स्उट उटक्रिस रहे हो इस्टार इंसरों प्रश्ट परपशनी है, सब्सक्राइब काई प्रोथ क्ते हैं बदोरां को उधियार नहीं, अधिया किसा तरह किता। ज्सान्यों से ओर में भी जाती है कि अधियाथ, सिर्दाइनों गधियार वेटले कि उड़ेल सेच्छ। दो बटो यहिंदा है। इस हेडली केंड़र है। शुंहेर तक निविल करने हिए लिए भी लिए, अवे-विल आपिविल निवे सेटियं। जब रोगल सी करेंड़र। जब चैने अब बिचे अगर होगी लिए प्रेटीन निवे लिए विलाए। कि इढ़े लिए एको मनुदेध करबाने नहीं कीम्स्किलें आज़ते हैं कि निए तो आपके गश्चित को आपकी है निए निए घ्ली प्रिणियों को बढ़े लिए नाथ के लिए का रिकोका है में जोह अखे जोच दो और समगें यंद है हैं। जसके मेगें गाडिय के ढगी जादने, आल अए खुतके मेजें पे जुमारा मुझाने, मुझागी है दो जारागा है चारी में जोडिए, ब क्कुमु रवा हुआ संनु कि अधिक सब्सक्राइब उसे वह दो जो पेरिंगों करें मार्केटिंग अपर आखा एप हम आदा हमें भी भागें कि वह दो सर्जेंस की आपमेंगे करें लिए आपको लिए आपने लिए रिए जातने। तर्फो नहीं बन देज आपकी जुब तुम इस के आपकी जिए। यदुक्चिन वे ने थो ए्यांड। फिर उनमांटで आप 2 एंटे.." हम आप doubts आप प्रण आप क्यों ने अएकिर प्रदिकेज करूम आप छिजा करें क्यों गार थिर त आरे रचेज विद दे और प्रणिख न सा 관리 to occur and the owner lets out the building or part thereof to another person there in after referred to as the succeeding tenant and receives from the succeeding tenant any amount there in after referred to as the succeeding amount which is not adjustable against the rent payable by the succeeding tenant the succeeding amount जिस्ट टू त्री मिनिट्स यह अटिनिंट शीट आप तक और ठीक है और तक्रीबन सबने साइन किया है लेकिन कॉलम फिल निंग किया है नौट कंट आप से वह अचीव नहीं होगा और आप अचीव करने चाहरें वह अचीव नहीं होगा ओशीव करने का रहा हुआँ अचीव ना हुआ है और भूश थाने किया हैं छोड़िव सिए और और कोशेश है कि लिख नाओ सिर्ट था इतरिक्ष मेंटेंग। हो चुकी होती है और फिर इसके बाद आपको मैं भी आपकी जगाव होता है तो भढ़ने की पढ़ी होगी तो इस लाद के बहुत ज़्यादा इमकान है कि वो मिस होगी तो इसलिए रूटीन में मगरब के बाद औरन बाद फिर दे क्लाफ स्कार्ट आप ये इवालिएशन शीट भढ़ लिया करें पिर इसमें अगला कॉलंग है कि प्री कोर्स टाइम जो त्री आवर्ज मैंने शुरू के प्रगैम में रखा था कि आपको त्री जो मटीरियल लास्ट वीक दिया गया था वो नहीं पढ़ेंगे तो अब्जेक्टिव अचीव नहीं कर सकेंगे जो इस प्रगैम के रियल अब्जेक्टिव हों ठीक है किसी ने not a single person has filled this column does that mean कि किसी ने भी नहीं पढ़ा does that mean कि पता नहीं तीन घंटे पढ़ा कि नहीं पढ़ा अगर आप आदी घंटे या पांच मिनट भी पढ़ें तो put that in that column this is very important for us फिर इसके बार जहर है हमने मुझसे नहीं बात की थी टालफोन पे लेबल के लिहास से तो I presume कि you all are on particular level ना जो लोग पिछले बैच के हैं उनके बार में का रहा जो नहीं बैच के हैं उनकी बात करने हैं ठीक है और इसके साथ साथ इसके अंदर दो कॉलम परपस्फिली रखे गए हैं कि आपने ओफिस में कितने ओफिस में पढ़ा है और कितने ओफिस में पढ़ प्री टाइम अविलिबन है तो ट्राइटू अवेल डटाइम विदिन दी ऑफिस बट प्रवाइड के वो ऑफिस में टाइम अविलिबन हो अच्छो के हैं हाँ ओनर प्लस एंप्लॉई दोनों भी बैठे हुने हैं तो इसलिए हाँ से मेरी रिक्वेस्ट होगी ओनर को भी कि वो भी इस बात का स्याल रखें कि वो ड्यूरिंग ऑफिस अगर मुम्किन हो उनके प्रैक्टिकली मुम्किन है तो वो अगर इंप्लॉई से रियल अचीव करना चाहते हैं विदिन ऑफिस आइस वो टाइम भी दें इसके लावा फिर है कि अपने एक घंटा आपने बाद वो थ्री आवर्ज लिखावा है और जो एट होम लिखावा है वो वन आवर लिखावा इसी दरफ से टाइम इन और टाइम आउट कि कितने बज़े आप आए और कितने बज़े गए punctuality हमारे लिए important है to start the time on a particular time ताके बाकी लोगों को wait ना करना पड़े जिन लोगों का पढ़ने का environment बहुत ज्यादा जिन के पास नहीं हो तो there is a possibility तो यहाँ पर दो धाई बज़े भी आ सकते हैं तो अब हम तकरीबन class की setting जोड़ है जो जाती है नमारा lunchtime तकरीबन बहुता बहुता है class की setting हो चिक्वी होती है जो लोग जल्दी आ सकते हैं तक कि time पर class start हो जाए जल्दी भी आ सकते हैं बाखी चीज़े हमारी internal हैं और मैंने कहा तक मैं आपको colorful pen मेरी responsibility होगी तो यह अभी लेवी जेगा एक और चीज़ जो इन colorful pen से आप note करें वह पिछी तप मैंने clearly नहीं बताया था जो हम अपने workshop में बताते हैं कि वह area जो आपकी tax saving का area है उसको अपने material में मार्क करें कि यह saving का area है जो आप अपनी management को बताएंगे या फुद डुबारा इस subject पे सोचेंगे कुछ area ऐसे हो सकते हैं जो आपको अपने दीगर department से कुछ नहीं होंगे जो आपको नहीं पता हो इस सब्सक्राइब हम हमारे लिहास से gray use करते हैं कि यह gray area है आपको पता नहीं है कि whether your management your entity is doing that or not तो वो gray area है किसी तरसे मतब red area वो area है जो कि आपकी management या आपकी company नहीं कर रही लेकिन वो bum पे बैठे हो है जिन bum की मैंने तसकरा कई रफ़ा बार बार लग बन इसलिए use किया है and that red in general भी indicates यह problem area है तो वो कोशिश आपकी होनी चाहिए कि अपनी management को communicate करें कि यह problem areas है एक दफा कम असकम कोशिश करें कि writing में communicate करें ताकि कल को अगर notice आए तो वो red area आपने communicate कर दी हो और अगर आपने कभी भी communicate नहीं किये वो red area तो you may be held responsible कि यह पत्त्री गर्दन है इसी को पकड़ लिया जा है यह course करके आए थे टाक्स excellence और किस्वादियों companies यह पत्ती गर्दन है इनको पकड़ लिया जा तो एक दफा मैनेजमेंट को कम असकम वो writing में अपने team leader को जो भी आपका team leader है उसको भेज दें उसको अपनी main emails में Alex से संभाल के रख लें including a print at your home बड़ी गलत बाद कह रहा हूं लेकिन आपको कि से बड़ी मुसीवत से बचाना चाह रहा हूं है इसले कि we have seen those people कि देंको tax department से निकाल दिया गया यह company से निकाल दिया गया on the ground कि उनकी वज़ा से actually उनकी वज़ा नहीं थी effectively management is responsible or your top management is responsible for all that कि वो करते हैं या रिश्वत के चक्कर में वो बचने की कोशिश करते हैं कि मसला नहीं है मसला नहीं है मसला नहीं है especially जब आप indirect taxes पढ़ेंगे lastly मैंने आपके ambassador कहा था अपना कि आपने हमारी market करनी है कि अगर हम इन साथ लोगों से और एक recorded lecture की खातून है तो आठ लोगों से we cannot live we will try to live and we will try to proceed ठीक है नहीं लेकिन कोशिश करें कि और लोगों से induct करें कि पहले दो lecture recorded ले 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 लें और फिर इसके बाद और फिजिकली आ जाएं आपके साथ हम next class जो है इस ground के उपर या future में कोई भी class इस ground के उपर postpone कर सकते हैं कि आपने नहीं पड़ा we want your performance and we want your the good result किसी भी class को इस ground पर postpone कर सकते हैं तो future में अगर ये unfilled मिला तो दोस्ती मैं कहरा हूँ you may be held responsible for the postponement ठीक है ना ठीक है और जाहर है इसमें हम ने आपकी terms and condition में कुछ जहों के लिखा हुआ है गोल मोल जबान में कि इन इन चीजों की विया से पोस्त्में में हो सकती है परपस भी अब जाहर है हम जब जुरुष पड़की तो यूस करते हैं अब जाहर है what can I do for example आपको practical difficulty बताता हूँ साद्विन खालिस आपको program करना है last Saturday को उनको email चेड़ी गई तो नेक्स Saturday को आने वाले Saturday को program करेंगे जो आपको material थोड़ी देर बाद मिल चुका है उस पर साद्विन खालिब का नाम लिख हुआ है मगर आसे दो-तिन मिन पहले उनोंने excuse किया कि मैं busy हूँ year-end closing में because 31st is the year-end, 31st को next Saturday है so year-end closing में मस्रूफ है इसलिए I'll not be able to do that in that case हम normally कोशेश करते हैं कि alternative plan B भी अपना प्रयाद रख रहे हैं लेकिन बाज़का plan B भी नहीं हो सकता ठीकिन अपो फिर हम आपको excuse the email भेज देते हैं लेकिन that does not mean कि आप अपनी तीन घंटे की पढ़ाई इस presumption पर करें कि मैंने पिश्ची तपा नहीं पढ़ा था तो postpone हो जाएंगा that is our prerogative पर postpone करें करें कि नहीं करें तो मैं यह वापस शीख छोड़के जा रहा हैंगा आपको एंदी फिल पर दीजेगा तो चीज मुझसे नहीं हो not relating to the topic otherwise वो आप एक निताल से आगे बढ़ा हुएंगा कि यह आप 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 जाएंगा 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 कर सकते हैं तो that will be good for us और आपको तक्लीक रूंगा कि अपने हस्में को call करके अपने बलके मैं आपकी class में से एक monitor ही बना दूना बजाएंगा इसके के इनको तक्लीक देए आप ने कॉडिनेशन की थी तो यह स्क्राइंग तक शीख पहुचा दीजिएगा अगे इन टेक क्यार वेस्ट प्रेंगे थैंक्यू सब्सक्राइब के बात हो रही थी कि पांचपे साल अगर टेनेंट को पैसे वाप इसको भी सेक्यूर्टी डिपॉजिट के टेनेंट शोड़कर चला गया तो पांचपे साल हम कोई सेक्यूर्टी डिपॉजिट के टैन परसेट एक्सिबल नहीं करेंगे जो पिछले चार साल कर दिया कर दिया ठीक है यहां पर कानी खत्म होगे भी सब सेक्षेंट त्री में कानी को आगे बढ़ाया गया है कि जो पहले टेनेंट चोड़के चला गया अब और प्रटी को खाली तो नहीं फूरेगा या तो बिचेगा या रेंट पर दुबारा देग किसी को कि लेट सब्सक्राइब बाद इकार टेनेंट ढग गया इस दफाह उसने ने टेनेंट से सिक्योरिटी डिपोजिट एक लाग के बजाय लिया कितना डेलाग होता है अब लोग क्या कह रहे है कितना पर संट लेना है तो माइग कुस्टिन इस कि क्या वो डेलाग का टैन परशंट लेगा पांचमे साल में डियूरिंग दाएरी पांचमे साल पहले तो हमने यह डिसाइड किया कि अगर पिछला टेनेंट चाला गया उसकी सिक्योरिटी पॉसिट वापिस कर दी तो आप कोई सिक्योरिटी डिपॉजिट है नहीं तो कोई वन टैंद भी टैक्सिबल इंकम नहीं होगी लेकिन सिनेरियो चेंज हो गया कि पांचमे साल में ही दूसरे टेनेंट भी आ गया और उसने नया सिक्योरिटी डिपॉजिट दे दिया अब उसने सिक्योरिटी डिपॉजिट जो है वो पिछले वाले से ज्यादा दिया 50 परसं इसका कितना हो गया फिप्टीन थाओं अपैरेंटली इसी तरह है लेकिन इस तरह है नहीं कि ने टेनिन ने कितने पैसे दिए सिक्योरिटी डिपॉजिट के डिए लाग कुट है आप पहले कितना सिक्योरिटी डिपॉजिट टेक्स कर चुके थे 40,000 तो इस ने लाग में से 40,000 आप एक्स्क्लूट करेंगे उसके बाद जो बचा कितना बचा एक लाग दस हजार अब उस एक लाग दस हजार को 10 परसेंट से मुल्टिप्लाइब और उसका 110 देंगे पिक्योरिटी डिपॉजिट जो आपकी नोशनल इंका में करेंगे वही चार साल करेंगे करने की बात नहीं है आइडिया यह है कि जो अगर किसी एक प्रॉपर्टी के अगेंस्ट आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट मिला था ना तो उसका उस सिक्योरिटी डिपॉजिट का 10 परसेंट जो है वह आपको क्या करना है टैक्सबल इंकम डिक्लेर करके उस पर टैक्स देंगे वह आपकी इंकम होती भी नहीं है लेकिन दा आइडिया इसके जो सिक्योरिटी डिपॉजिट आपको दिया गिया है वह आप यूज करेंगे ना कहीं नहीं अपको तो नहीं है मतलब एक अपरचुनिटी आपके पास यह कोस्ट और यह एक उपरचुनिटी आप इसको यूटिलाइज करेंगे और अब उसको किस तरह से उटिलाइज करेंगे उस पर को इंकम आप जनेरेट करेंगे नहीं करेंगे तो सिप इस प्रिंसिपल पर उसको टैक्स किया जाता है दर से नेक्स्ट अब हमारा हेड ओफ इंकम आ गया यह इस पर इंकम प्रम प्रपर्टी से पहले कि अच्छलों के निपढ़ लेते हैं उसके बाद पर अधर सोर्सिज में आते हैं डिविडेंड रूसी का आता है कैपिल गेंग Capital Gain, Section 37. Subject to this ordinance again arising on the disposal of a capital asset by a person in a tax year other than a gain that is exempt from tax under this ordinance shall be chargeable to tax in that year under the head से इसी दराद की एंकम फ़ॉम प्रॉपर्टी मैं यह आधर देन ग्रंट एक्जेम्ट ट्रॉम टार्टेर्श अदर इस ओर देन वेशंट आपका ना पीज़ेंट एक्जेम्न ट्रेन्ट कोई ही नहीं वो एक्रिकल्चर इंकम कहलाती है अगर अगर आपने लेट आउट की विए आप तुछ कल्टिवेशन नहीं कर रहे हैं और आपकी भी एक्रिकल्चर इंकम कहलाएगी वह इंकम प्रॉपर्टी नहीं वह एक्रिकल्चर इंकम की डेफिनेशन में कवर रहती है इंकम प्रॉपर्टी एग्जेंट पाकिस्तान में नहीं है आउटसाइड पाकिस्टान है पर एग्जामपल यह ज्यूएज और आप इंटरप्रॉटेशन हैं दो इंटरप्रॉटेशन जान इस्लामबाद कर ट्राइबूनर्व बैंच का इंटरप्रॉटेशन यह यह है कि इंकम्ट्रॉपर्टी पे टेक्स यूएएगी में नहीं अगर वह पाकिस्तानी है पाकिस पाकिस्तानी रेजिट्ट की फॉरण सोर्स इंकम है लेकिन पॉरण सोर्स में तो एक आगा नहीं पॉरण कंट्री में टेक्स नहीं है पाकिसान में तो टैक्स है अब टेक्स लॉज यह कहते हैं कि जो शक्स जहां का रेजिडेंट होता है ना वह वहीं पर टेक्स देगा और अपनी ग्लोबल इंकम्स पर टेक्स देने का मतलब यह होता है कि अगर आपकी USA में इंकम हो रही है UK में इंकम हो रही है यूए में इंकम हो रही है तो आप उसे यहां पर टेक्स ज़रूर करेंगे अगर फॉरन कंट्री में आपने टेक्स पे कर दिया है तो उसका क्रेडिट आपको मिल जाएगा अब इसमें दो सिच्टीएशन दो सकती है है situation यह सकती है कि आपको मजीद देनी की जबरत ना पड़े यह भी हो सकता है कि मजीद देनी की जबरत पड़े पड़े फॉर इग्जाम प्रइड सबूस्य क्यों कर रहा हूं मैं एक्ट्यों कहीं नहीं पता युओस्यमे टैक्स रेट टैन परशंट है तो टैन मिलेगा अब यहां पर दो बैंच की अलग अलग इंप्रिटेशन इसलामबाद का बैंच कहता है कि नहीं पाकिसान में टैक्स होगा ट्रीटी बाद में है पहले लोकल लॉज देखे जाएंगे जहां का रेजिडेंट है ट्रीटी का मकसाद ही यह है कि डवल टेक्सेशन ना ओ तो जिस कंट्री में इंकम जनेरेट हुई है अगर उसी कंट्री में एक जन्ट है तो हों कंट्री कैसे उसको एक्जम कर सकता है नहीं कर सकता अब दो इंटरप्रिटेशन है अब वही अगेंग अब यह हाई पोर्ट में जाएगा मामला कि नहीं रेसेंट है कि तीन साल पहले तो यह शुरू हुई है 2019 से अब उसके बात से पहले तो इस पर कोई बात ही नहीं थी न तो अगर हाई कोट डिसाइड कर देती है कि अगर पाकिस्टान में भी एक्जम्ट कर देती है तो इंक्षे पाकिस्तान कुछ अफ्रिकन कंटरीज जिनके साथ प्यूइन नहीं है अदर्वाइस पुछ एफ्रिकन कंटरीज है यॉर्पियन कंटीज उनके साथ नहीं अधर्वाइस मोस्टली कंटीज के साथ पाकिसान नहीं ज्यादा है तेवंटी एक लगता है तेवंटी एट प्लस था तो थाउजन टू तक जो है वह सेवंटी एट प्लस हो गई है okay capital gains with this subject to this ordination is again arising on the disposal of a capital asset by a person in a tax year other than a gain that is exempt from tax under this ordinance shall be chargeable to text in the year under the head capital gains capital gain chargeable next available under the head capital gains किसके दिस्पोजल पे इस पे बड़ी इंपोर्टेंट एक प्टाया जाएगा नॉट इस्टेंदिंग अनिधिंग इन सब्सेक्शन वन गें अराइजिंग अंडिस्पोजल फिम्मोबल प्रॉपर्टी सिचुएट इन पाकिस्तान पॉपर्सन इन टेक्सियर शेल बी गेंग अड़ रेट स्पेसिफाइड इन डिवीजन एट ऑफ पार्ट वन ऑफ देपस्ट चेडिल अब यह आपर देखें यह जो इम्मोबल प्रॉपर्टी का जो कैपिटल गेंगें वह बिल्कुल इसका अलग है अलग है अलग है मोबल प्रॉपर्टी भी कैपिटल एक तरफ इम्मोबल प्रॉपर्टी एक तरफ इम्मोबल प्रॉपर्टी की टैक्सेशन बिल्कुल डिफेंट मैटर्स होगी अच्छा इम्मोबल प्रॉपर्टी भी कौन सी है सिच्टुेटेड इन पाकिस्तान जो immobile property पाकिस्तान से बाहर है उस पे जो capital gain होगा वो किसमें आएगा सब section 1 में उपर वाले में और जो property immobile property पाकिस्तान में उसकी disposal पे जो gain होगा वो subsection 1 A में टाइट होगा. Subject to subsection 4, 3 and 4 को काट के, अब 4 हो गया. The gain arising on the disposal of a capital asset by a person shall be computed in accordance with the following formula namely A-B where A is the consideration received by the person on disposal of asset and B is the cost of the asset. Simple, straightforward, nothing to be elaborate. सारा इस साल बजट में अब चेंज हो गया. Subsection 4, for the purpose of determining component B of the formula in subsection 2, no amount shall be included in the cost of a capital asset for any expenditure incurred by a person that is or may be deducted under another provision of this chapter or that is referred to in subsection 21. मतलब कोई business expenditure आप अपने capital asset की disposal में से माइनस नहीं कर सकते हैं. यह देखें, यह जो सारे प्रोवीजन्स थे ना? Subsection 4a, यह क्या था, where capital asset becomes the property of the person under a gift, bequest or will by succession, inheritance or devolution or distribution of asset on dissolution of an association of person or on dissolution of assets on liquidation of a company, the fair market value of the asset on the date of its transfer or acquisition by the person shall be treated to be the cost of the asset. तो यह जो inheritance वाली, gift वाली properties थी ना, जिसकी पहले पॉस्ट अलाव होती थी, transfer वाल के date की fair market value, वो पॉस्ट अब अलाव नहीं होगी. यह कब से हुआ? परस्ट जुलाई 2022 से उससे पहले यह पॉस्ट अलाव होती थी. इसमें सबसे बड़ी ज्यात्ती कहां पर है? अगर कोई property gift में मिली, तो वो तो चलो समझ में आती है बाद. यार gift ही मिली ना, पूरी पूरी property gift ही है ना, आपको तौफाई मिला है अब अगर आप उसको बेश रहे हो और उसके जो भी sale consideration है आपके लिए तो पूरा-पूरा profit ही ना, gain ही है ना, आपके लिए पूरा-पूरा, उस पे टेक्स देदो कौन सी बड़ी बात है? इसी तरह succession inheritance वो भी अबागी जाकताद मिल गई आपको आपके तो नसीब खुल गए ना, ठीक है? जो COD है ना, यह ज्याक्ति है यह तो आप आप ही के पैसों से खरीदावा था ना, एयो पी में प्रॉपर्टी थी, partnership business आपने खतम किया, अब partnership business खतम करने के लिए पैसे नहीं थे तो क्या किया? प्रॉपर्टी डिस्व्यूट कर ली, अब वो अगर आपकी प्रॉपर्टी आपके हिस्से में आ रही है, तो वो तो आप ही के पैसे होगी थी ना, आप ही की capital amount की थी, लेकिन उसकी disposal की आपने cost does allow कर ली, खलत जाती है, for example, आपने एक, आपका एक AOP में बिजनिस चल रहा था, ठीक है, आपने आपका बिजनिस चल रहा था, पहले आप किराई की जगा पे आप काम कर रहे थे, बाद में ऐस्ता ऐस्ता आपने तरक्की की और आपने अपने अपनी जगा खरी ली, वहाँ पर factory डाल ली, ठीक है, अब उसमें हुआ किया, उसमें हुआ ये के बाद में एक पार्टनर मर जाता है, एक पार्टनर मर गया, पार्टनर्शिप क्या हुई, डिजॉल्व हो गई, अब उसका कोई वाली वारिस है नहीं, बच्चे हैं चोटे हैं, वो बिजनिस करनी सकते हैं, क्या होगा, मजबूरन partnership dissolve करनी पड़ेगी, partnership dissolve होगी, अब इतने पैसे तो हैं नहीं, solution हो सकता है, solution क्या हो सकता है, या पहले property dispose करो, पहले property को dispose off करो, उसके बाद क्या करो, फिर distribution करो cash में distribution कर लो अब वो situation एक जो partner है जो business को continue करना चाहता है वो नहीं चाहता है वो कहता है कि नहीं यार ये तो नहीं कर सकते property बेज देंगे तो business नहां करेंगे फिर दुबारा कैसे खरीदेंगे और मैं फुद भी नहीं खरीद सकता है इतने पैस होगी मजबूरी अब करना पड़ेगा तो प्रॉपर्टी ट्रांसफर करवा लेते हैं अपने अपने नाम पर प्रॉपर्टी अपने अपने नाम है यह जो जियाती है यह आटमे नमक के बरादर लोगों के साथ होगी तेमिसली लोगों ने इसका वह अंडियू बैनिफिट लेना शुरू कर दिया था कि अब databases मैंने मैंने बेश-थी या मैंने कर दी कि इस तरह से कर सकते हैं मेरे पास एक प्रॉपर्टी है वह पढ़ी वी है उसमें बहुत पुरानी वैल्यू पर पढ़ी है अब मैं अगर उसको उसी पर सेल कर देता हूं ऑल्दो कि मुझे टैक्स नहीं लगेगा उसमें तो अगर बहुत ज्यादा पुरानी पढ़ी है तो कैपिटल गेंड क्या हो गया जीरो हो गया ना तो मैं चाहूं तो यह करता हूं मेरे पास कैपिल गेंड अच्छा आजाएगा लेकिन मेरे बेटा है ना उसके पास कोई वाइट मैनी कैसे जन्रेट करूं तो मैंने क्या स्कीन निकाली मैंने स्कीन यह निकाली कि मेरे पास प्रॉपर्टी किस वैल्यू के पड़ी हुए पर देचे का प्लॉट तो ले लेते हैं पांचो गस का डी एज़े का प्लॉट है मेरे पास तो बुक्स में पांच लाग रुपे का खड़ावाए कि उसको डीसी वैल्यू पर रिजिस्ट्री होती थी तो मैंने तो पांच लाग रुपे का खरीदा अब अगर मैं उसको आज बेचता हूं आज उसकी वैल्यू है कि अगर मेरे पास मुझे नी चाहिए इसको मेरी बुक्स में से निकल गए कितने पांच लाग रुपे का प्लॉट निकल जया मेरे बेटे की बुक्स में क्या आ गए नो चार करोर पांच लाक पांच लाग अ यहां कियोN चुछ हो उस Brush faitconom kia इक्षेला मार्किट विह यूनकी बिश जिन को क्रोट विशर्क लेकिन Clinton चार करोर पांच लाग रूपे का गिफ्ट आ गिया उसके पास वह प्रीन आया ना टेक्स हाया कि फ्री फंड में बेटे की भी वाइट मेनी जन्रेट हो गई तो यह मिस्यूज इस मिस्यूज को रोपने के लिए यह अब्जेक्टिव था इस पॉस्ट को डिसलाव करनेगा सेकंड अब्जेक्टिव यह भी था कि जो इन्हेरिटेंस वाली प्रॉपर्टी गोती है जब इन्हेरिटेंस मिलती है ना बच्चों को तो उस पे कुछ ना कुछ टैक्स कलेक्ट किया जाता है इस पेशली यूएसे में तो अब तू फॉर्टी परसंट एक तो उसी प्रैक्टिस को फॉलो करते हुए इस पॉस्ट को इसलाओ अब इन्हेरिटेंस टैक्स तो नहीं ल है घुमा के क्या कर दिया अब जब भी बेचोगे कम से कम एक पर तो बेचोगे ना जो भी सेल प्रोसीड आएगी उस पर टैक्स दे देना बेचने पर इन्हेरिटेंस टांसफर पर नहीं आया जब बेचेंगे तब टैक्स दे देना अब कैपिटल एसेट यह जब सकती है यह जह जब सकती है कि इन दिस सेक्षिन कैपिटल एसेट में सब सेक्षिन फाइफ में क्या किया गए कैपिटल एसेट की डेफिनेशन हो जो मैंने आपको पर अंडरलाइन करवाया दना कैपिटल एसेट को कर लें कैपिटल एसेट को डिफाइन किया गया इन दिस सक्षिन कैपिटल एसेट मेंस प्रॉपर्टी ऑपर्टी ऑपनी जाती मिल्कियत हो चाहे वो बिजनिस से कनेक्टिड हो या ना हो बट डेज नॉट इंग्लोड लेकिन इन तमाम के इलावा इनमें यह शामिल नहीं है कौन-कौन सी चीज़ शामिल नहीं है एनी स्टॉक इंट्रेड कंज्यूमेबल स्टोर्स और रॉव मेटिरियल हैं फॉर पर परफॉस अगर को इस टॉक इंट्रेड या आपका कैपिटल एसेट नहीं क्योंकि वह तो आपका बिसनिस का एक पार्ट है बिजनिस की इंवेंट्री यह वह जब आप बेचेंगे तो उसपे प्रॉसेट जन्रेट होगा उसपर बिजनिस इंकम डिक्लेर करते हैं उसपे टाइच्ट देते है आपर इम्मोबल प्रॉपर्टी विया सब्सक्राइब विया विदिग विजनिस में डिक्लेयर की विए विजनिस बैंक अकाउंट आपने पैसे जमा करवाए उसमें आपने प्लॉट शरीदा बिल्डिंग बनाई और उस बिल्डिंग का लेंड का तो फूरी डेप्रिसेशन विल्डिंग का डेप्रिसियेशन अगर आप अपनी बिजनिस इंकम में चार्ज करते हैं कि तो फिर वह बिल्डिंग आपकी डेपिटल अब इसका है कि जब आप उस बिल्डिंग को बेचेंगे आपका business expand होता है आप क्याते हैं कि यार अब मुझे और बड़ी जगा चाहिए आप इस छोटी जगा को बेचते हैं और बड़ी जगा पर जाते हैं तो यह जो चोटी जगा आप जब बेचने जाएंगे तो अगर यह capital asset होता अगर यह capital asset होता तो इसके डिस्पोजल पर जो गेन होता उसकी टैक्सिबिलिटी किसके अकॉर्डिंग होती section 37 capital asset के अकॉर्डिंग 37 immobile property क्योंके immobile property थी लेकिन अगर आपने उस पर depreciation charge किया है अगर आपने उस पर depreciation charge किया उस building पर तो अब वो capital asset की definition से exclude हो गई है capital asset की definition से exclude होने का मतलब ही हो गया कि depreciation charge किया है तो अब आपकी बुक्स में उसकी कॉस्ट क्या रहेगी दस करोड़ की प्रॉपर्टी बनाई थी written down value उसकी रह गई 50 करोड़ कि पांच करोड़ कि के 50 पर संट तक depreciate हो गई हो 10 पर संट से पांच साल में 50 पर संट एप्रिशेट हो गई है छटे साल में आपने उसको बेच गिया कितने की बेची आपने पंद्रा करोड़ की तो अब यह जो आपका profit गेन है ना यह capital गेन नहीं है यह आपका बिजनिस गेन है गेन उन सेल अफ एसेट्स तो उस पर आप बिजनिस इंकम के अपॉर्डिंगी टैक्स देंगे ना के capital गेन के वार्डिंगी क्यों सिर्फ इसलिए क्यूंके आपने अपनी बिजनिस इंकम को कम करने के लिए इस पर लेकिन प्रोवाइडिट के वह बिल्डिंग की कॉस्ट जो है और वह बिजनिस बैंकर ऐकंस से टे की गई हों कि उसकी कंश्रक्शन की पेमेंट लौट देखें लकिन हो सकता है जरूरि यह के पेमेंट उसकी तरह की गई हो आप यह भी कर सकते हैं कि आप पार्टनर की कैपिटल के लिए में अगेंज इसके आपनी अपनी मशीन नी डालते हैं तो वह कहता है कि मैं पैसे नहीं लगाता आपका दुसरा कार्णर कहता है मैं पैसे नहीं लगाता मेरी एक जगा पड़ी विए यहां पर मशीनरी तुम डालो दोनों महनत करेंगे 50% प्रॉफिट डिस्ट्रिब्यूट तो अब यह जो प्रॉपर्टी यूटिलाइज हो रही ह तो यहां बिल्कुल तो हो जाएगी है के लिए प्रेशन की बात होगी एपरपर्टी एक्स्लोडिंग capital assets specified in subsection 5 of section 38 held for personal use by the person or any member of the person's family dependent on the person of any movable property movable property क्या होती है यह प्रपर्टी हिल सकने वाली कौन सी हो सकती है गाड़ियां हो सकती है जूलरी हो सकती है अगर पर्सनल एसेट है पर्सनल एसेट है तो यहां पर किस चीज को एक्सलूट कर दिया एनी mobile property excluding capital assets specified in subsection 5 of section 38 held for personal use by the person or any other member of the person's family dependent on the person so held for personal use तो अगर गाड़ी है आपके पास वो आपकी personal wealth में बिजनस में नहीं है बिजनस की balance sheet में नहीं है वो गाड़ी किसमें पर्सनल wealth में है आपने इस्तिमाल की गाड़ी ली छे महीने इस्तिमाल की बेच दी अब जब खरीदी थी अठारा लाग की थी डॉलर का rate बढ़ गया सब कुछ scenario change हो गए गाड़ी के prices बढ़ गया 24 लाक रुपे की हो गए छे महीने में आपने कितने कमा लिए छे लाक रुपे हैं तो गैपिटल एसेट गाड़ी कैपिटल एसेट है तो शे महीने में आपने छे लाक रुपे कमा लिए गेन आ गया इस पर टैक्स है के नहीं है क्यों क्यों कि छे महीने उसे आपने यूज कर लिया अगर आपने यूज नहीं किया होता क्या प्रेशों यह नहीं थी कि में यूज करूंगा आपने गाड़ी ली थी इसी परपस के लिए इन्वेस्मेंट परपस के लिए कि यार मैं इसको बेश दूँगा पचास जार एक लाग रुपए जो भी प्रॉफिट आएगा उस पे बेश दूँगा आपने उस इंटेंशन से ली थी लेकिन चक्का लग गया पहले दो महीने म ज्मक कि यहांः पर इंटेंसन का बड़ा इंपॉर्डण रोल है आपकी इंटेंशन क्या थी अगर आपकी इंटेंशन यह थी कि यह यार मैंने यह बेचने के लिए रखीए इसको मैए कि मैंने इसको बेचने के लिए रखा वह इसको मैं दुलन की तरह घर के नीचे सजा के रखूंगा जब रेट अच्छा आएगा तब बेच हूंगा अगर यह इंटेंशन थी तो तो आप इसको पर्सनल यूज कर लिया आप शे महीने इसको मज़े करते रहे इंजॉय करते रह गाड़ी आप खूब आपने भूमे फिर गाड़ी में छे महीने बाद आपने बेची अब वह पर्सनल यूज में आ गई अब अगर आपने बेची और जो कैपिल गेन हुए वह टेक्सेबल क्यों क्योंकि वह कैपिल एसेट की डेफिनेशन से एक्स्क्लूड हो गई जब कै इंटेंशन इंटेंशन जो है यह आपके पास ऑप्शन है तो यह आपको एक टेक्स इसको आप टेक्स इवेजन भी कह सकते है यह इंकम आप डिक्लेरी नहीं करेंगे ना आपके इंकम है नहीं हाँ वेल्ट रिकंसिलियेशन में आप गेन और सेल ऑफ एसेट्स में दिखाएंगे अपको दरूर है लेकिन इंकम डिक्लेर नहीं करेंगे इसको अपने रिटर्न ओफ इंकम में वेल्थ रीकंसिलियेशन वेज़ो डिफरेंस आया अपने गाड़ी ली थी 18,00,00 की आपने वेल्थ में क्या डेक्लेर किया था कैश मेरा खत्म कम हो गया 18,00,00 से 18,00,00 गारी पैसे गाड़ी निकली अठारा लाग वाली पैसे आए कितने चौबिस लाग पर छे लाग रुपे जो एडिशनल आई यह कहां से आए तो के लिए नंसे लॉफ एसेट्स वह इसी तरह लॉसन से लॉफ डिस्पोजल उफ एसेट्स करता मैटर नहीं करता मैटर एक और चीज मैटर करती है आपके नाम पर ट्रांसफर कब हुई लेट्स सपोज आज की तारिक में पच्छेश दिसम्बर को बेची कि कि आपने एक दिन इस्तिमाल कर ली ना इस तो लगा देगा टेक्स लेकिन आप यह क्लेम कर सकते हैं मैंने एक दिन चलाई मुझे नहीं पसंद आई मैंने बैच दी कि सिपने आपको इंकशन नहीं नहीं आपके इंकम जन्रै लेकिन पर नहीं आएगी इस लिए आप इसे इंक्स करेंडे किसी भी हैद अपने अगरे आपको में ने बता दियो ने गरे या गाली खरीदो दो दिन जलाओ बेज़टो कि इसमें सबसे जादा मनी लॉंडिंग पदे किसी इसके होती है कि इसके लिए आपके पास पूरा सेक्शन 22 है सबसे ज्यादा इसमें मनी लॉंड्रिंग होती है पेंटिंग में और आपके आपकी बिजनेस इंकम है पर्सनल जूरी सबसे ज्यादा इसमें मनी लॉंड्रिंग होती है पेंटिंग में और इंटरनेशनली तो इसमें बहुत ज्यादा होती है एक एक पेंटिंग जो है वह पता नहीं कितने मिलियंग दॉलर्स में ऑक्शन हो रही होती है तो वह क्या होता है बिसिकली वह मनी लॉंड्रिंग के पैसे होते हैं जो के वाइट के जारे होते हैं Capital Gain on Disposal of Securities, the Capital Gain arising on or after the first day of July 2010 from Disposal of Securities. अब ये Capital Gain किसका है? Securities का Stock Exchange में जो शेल होती है Other than gain that is exempt from tax under this ordinance shall be chargeable to tax at the rates specified in division date of part 1 of the first schedule. Provided that this section shall not apply to a banking company and an insurance company. Inventory नहीं है, business income. उनकी प्रिंसिपल एक्टिविटी में आता है है, business activity. The gain arising on the disposal of a security by a person shall be computed in accordance with the following formula नेमला नेमली एमनेती. अच्छे ये जो मैंने आपको गाड़ी वाली मिसाल दी थी ये शोरूम वालों पे अप्लाए नहीं होती होती है. उनका business है. उनकी एमलारापन जर्कार्शवाड़ी मोगा liquid एंड, बांड, क्वेस्टिविटी में आता हैłeा, लाइज वालों. अच्छे मेरी किस्के और गाली पेते होगा टेम . अच्छे मेन होगा टे। है स्फेर में स्टिय沒有। मशीनरी पर तो सेल स्टेक्स है बिल्कुल है कंपनी कि अगर मशीनरी है और मशीनरी सेलवेज वैल्यू पर आप डिस्कोज आप करते हैं तो आपको इविन के अगर आप स्क्रैप पे भी बेच रहें तो सेल्सेक्स चार्ज करना है छोटे मोटे एसेट्स पे नहीं किये जाते मशीनरी जांब बड़ी अमांट्स होती है इन वहां पर किया जाता है अब गाड़ी है अब गाड़ी पे जो है तो मेरे चाल से इसका लिटीगेशन में है गाड़ी रहा हो डारे उलीगली तरना चाहिए को बात यह और यह के गाड़ी जो है एक्सेबल है इसके पर से यह छार्ज होता है जब कंपंपणी गाड़ी خार्इबCK धिये गाड़ी के मैनुफेक्ट्र से तो यह वह जो भी सेल्सेक्स चार्ज करती तो गाड़ी का मैनुफेक्ट्टर चार्ज करता है जो खरीदार पेग करता है अब वह एसेट जब आप बेच रहें अब पेशक आप अपने इंपलोई को बेच रहें तो होना चाहिए लेगल ही होना चाहिए लेकिन कोई करता नहीं है और ने लाट्वेशन प्लुब सब्सक्राइब गैतने पाता है कैनल नहीं है न स्था assumptions नहीं वह और तौन और सब्सक्राइब उसको सेल्टेक्स में रजिस्टेशन की जरुवत नहीं होती है यहां पर तो कंपनी औरेडी शेल्टेक्स में रजिस्टरड है वो तेड़ेंट्म गणियावाइब दो एक देपार्ट्मेंट घ्रियावाइब दो करना है इसमें 2011 तक 2011 तक यह था कि जो मशीनरी थी ना उस पे से उसकी सेल पे सेल्स्टेक्स इंवाल्व नहीं अगरके मैनुपैक्शर अभी मंचिनरी बेचता था उसके सेल्स्टेक्स चार्च नहीं करना लेकिन ये 2011 तक 1 जुलाय 2012 से से सेल्स्टेक्स चार्च कर दिया गया थिए कर दो कि अप्सकित अप्स्यानी कि एच रगवन थो एज यहां ? यह जा जाओ है लोगे खिए गओली यहां ? करवा ली तो फिर वो पर्सनल एसेट नहीं रहा है बिजनेसमें बिजनेसमें आ जाएगा अगर कमर्शल करवा लिए गाले इसका स्टेटस कमर्शल है इंडस्ट्रियल है या रेजिदेंट्स उसकी टैक्सेशन बिल्कुल अलाग है न उसकी तहरा इसकी टैक्सेशन ही बिल्कुल अलाग है अगर गाड़ी अगर आपने कमर्शल रेजिस्ट्रेशन करवाई यह उसकी तो इसका मतलब क्या हुआ है कि आप उसे बिजनस में बिजनेस ने उस करेंगे तो बिजनेस एसेट बन गया तो उसके जो भी कैपिटिल जो भी गेन आएगा वो गेन ओंडिस्पोजल आएगा आपकी इनकम में प्रिजनेस इंकम के साथ एड होगा और तो पिर उसके टेग्स देना कि कमर्शल बात यह अब मुझे नहीं परदा कमर्शल रेजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या है कमर्शल रेजिस्ट्रेशन किस बेसिस पे मिलती है यह भी दिखा सकता है कि यह कमर्शल पर्पस में यूज करने के लिए दूंगा कि खुद नहीं चलांगा मैं पेशब वहूं सेलिड इंडिवीजिन हूं लेकिन मैं गाड़ी लेके मैं इसको रेंटा कार पर चलांगा यह भी हो सकता है बट अगेन मुझे नहीं पता कि इसके का प्रोसेस किया है तो वह मैं इस पे वह नहीं कर सब्सक्राइब इसक्षिए फोलिए फ़र देट अफ जून 2010 तो देट अफ सच दिस्पोजल अफ सच सिकुरिटी फॉलिंग अंडर थर्टियद देए अफ जून 2010 यह उसकानी को छोड़ दें कि बहत पुरानी हो गई तुर पर्पस अफ द से कुरिटी मेंस अश्यर फापलीं कॉम्पनी वाचा अफ पर्किस्टन तेली सुपुंदिशन परिषिं जिए जो अपर पादने सब्सक्शंट फुर्टी पे उन्से तियमें येजट सिकुरिटीय। पर दरपॉस ऐसे केस्ट 대한 डेट इस सिक्षिर्ट एफ सेड्सक्इशे को मित करतें थी लिए पड़ले पर दो प्ले शॉरीट व्कार every द॑र्थ स्ब्रेट स्वर्पर इस स्थिन के शुर्मत को डॉत कि कपी इस सपे तैन प्रिंग ऐग拟व périaves ड़ेस्टर बॉंड कमर्शल पेपर पार्टिसिपेशन टर्म सर्टिपिकेट एंड और काइंड ऑफ ड़ेट इंस्टुमेंट इसूड बैए पाकिस्तानी और पॉरेशन रजिस्टर इन पाकिस्तान तो यह जो डैट सेक्योरिटी क्यलाती है डैट सेक्योरिटी इस यह नहीं कि एक पैसे पूरे मिलेंगे मीनवाइल आपको पर एनम एक फिक्स परसंटेज से आपको रिटरन मिलता रहेगा अब उसमें अलग-अलग नाम दिये जाते हैं हर नाम के इंस्टुमेंट का रेट ऑफ प्रॉफिट जो है वो अलग होता है तो यह डेट सिक्यूरिटी जो इसके बरक्स जो सिक्यूरिटी हो होता है धीं इसकी पार वैलिए होता है दस रुपए का जयर मार्केट में वह उपर नीचे का अषर्ट 1500 008 कंक्रें करता सकते वह वह ओभी सकता है ने भी हो सकता है लेकिन हर किसम का यृट इंस्टुमेंट जो वो टेड़िबल नहीं होता है लेकिन Does Deutsche को टेड लिस्टेड कमपणिश की तमाम सीड़ीश थी है वहोती यह रही है जो डेट सीक्वटीश हैं उसको भी यहां पर क्या किसका पार्ट बनाया गया ए कि Government security such as treasury bills, federal government bonds, Pakistan investment bonds, foreign currency bonds, government papers, municipal bonds, infrastructure bonds, and all kinds of debt instrument issued by federal government, provincial government, local authorities, and other statutory bodies. Explanation for the purpose of doubt, it is clear that derivative products include future commodity contracts entered into by the member of Pakistan mercantile exchange, whether or not settled by physical delivery. Future trading होती है न जो वो भी क्या है? सिक्यूरिटी की definition में covered है. तो सिक्यूरिटी की जब आप buying and selling करते हैं और उसमें जो gain आएगा, वो क्या है? टेक्सेबल है, अब वो टेक्सेबल किस rate से 12.5% से flat rate. पहले टेबल हुआ करता था 2016 तर के इतने साल होंगे तो इतना पर्संट रेट, इतने साल की holding होगी तो इतना पर्संट रेट, अब वो सारा चक्कर खताम होगे है. अब स्ट्रेट फॉरवर्ड, 12.5% कोई टाइम पर पिरियोट नहीं पर फिफ्टीन पर संट था उसको 12.5% किया. नहीं तो आप कुछ पूछना चाहा रहे थे, पेटीसील नहीं है यह यह? पार्टिसिपेशन टर्म सर्टिफिकेट है, यह यह वाउचर ऑफ पाकिस्तान टेली कम्मुनिकेशन कॉर्परेशन अब मैंने खुद से तो देखा नहीं, लेकिन होगी कोई चीज को इशू की होगी अलग से वाउचर इशू किया होगा, कोई सर्टिफिकेट इशू किया ह अच्छाँ, अब यहांपर मेरा इंट्रेस्टिग पोच्च्च्च्च्च्छन है, यहां पर सिक्यूर्टी मेंज शेयर और पब्लिक कमपरी, मेरे कास प्राइवेट लिमिटेट कम्पणी के शैर मैंने नौ प्राइवेट लिमिटेट कमपनी जब बन रही थी। तरी दे दस रुपए से दो लाग शेयर कितना कैपिटल हुआ मेरा वीज लाग हो गया इसकी इस तरह होगी कैपिटल गेन तो मेरा वीज लाग रुपए स्टेट फरवर्ट चाय में किसी भी सेक्शन में करो मेरी कॉस्ट ही बीस लाग डिस्पोजल पर मुझे चालिस लाग मिले कैपिटल गेन मेरा बीस लाग है इसमें कोई सेकिंड ओपीनियन नहीं है कि किस तरह से होगी है कपिटल गेन और कपिटल गेन है इस विए लिए इस अगे शेट अगे शेयर मेरा कैपिटल अच्छेट है इस प्राइविट लिमिटेट कंपपनी के शेयर जब मैं बेचूंगा तो वह टैक्शेबल होंगे सेक्शन 37 यहां कैपिटल गेंज में एक्शन 37 में टैक्शेबल होने का मतलब यह हो गया कि जो मेरा डैक्स गेंज है वह पहले मर्ज होग़ा मेरी दूसरे 1 कंश के साथ और जो मेरी ओवर एह होगी इसके पर जो थक्राइय के प्राइविट लीमिठेट शेयर कंपनी शेयर बहुति разных अग्र में गाडी बिसनिस में रखी वी है और उसके डिस्पोजल पर मुझे कोई गेन होता है तो उसकी टैक्जिबिलिटी नॉर्मल रेट से बिलकुल जबके सेक्शन थर्टी सेविन ए जो के लिस्टिट कंपनी की सिक्यूरिटीज है उस पे कैपिटल गेन का टैक्स रेट क्या है साड़े बारा परसंट तो इसमें भी लोग गलतियां कर जाते हैं कि प्राइविट लिमिटिट कंपनी के शेर्स दे उसको दिखा दिया प्राइविट लिमिटिट कंपनी के शेर्स हैं तो उसकी डिस्पोजल पे कैपिटल गेन जबूरा कैपिटल गेन तो वही आएगा लेकिन उसकी टैक्स इबिलिटी नॉर्मल रेट ऑप टैक्स हां मैं वही कह रहा हूं पब्लिक और प्राइविट लिमिटिट प्राइव मैं किया हूं अग्याय ठी है ठीकिर और यॉडिक प्लिक तो निचिए ठीक कंपझी इधाल चैन मेइशन की अपित कि लिस्टेट हो या ना उससे फर्ग नहीं बढ़ता पुब्लिक कंपनी होनी चाहिए गेन सारी जो मैंने आप यह जो डिफरेंस बताया ना वो डिफरेंस किस बेस पर बताया यह सब अगर पॉब्लिक लिमिटेट कंपनी के शेर आप बेच रहें तो उसके ओपर जो भी गेन आएगा वो सेपरेट ब्लॉक ऑफ इंकम में होगा और उसकी टैक्जिबिटी साड़े बारा परसंट फिक्स रेट साथ जबके प्राइब लिमिटेट कंपनी के शेर अगर आप बेच अगर आप नच चैख की टैसल देन्चा मुझें़ लिमिकी बेहिन आप ऑन डेटिताल टैक्ष ऑनायने साड़ेर ठाप्स बीटेक्ट कि टैसान। मैंने आप सेक्ष प्राइब लिमिटे घ्रिट्टु के डं़ूएं भी अक्तितकी Chain. अब यह क्या रहे तो इस तो मुज ऑप द लाउस सेंड ऑन डिस्पोजल अफ सिक्यूरिटी इस पहले तो जब यह लॉबना था तो उसमें कैपिल गें वह पतलब के वाद किया और गेंट तो वह क्या था टेक्जेबल था separate block of income लेकिन लॉस की कोई carry forward provisioning allowed नहीं थी हाँ during the year अगर आपका gain loss है तो अगर नेट गेन टेक्जेबल होता था और अगर नेट लॉस आता है तो carry forward का provision नहीं था यह कब हुआ 2019 onwards असद उमर साब नहीं प्रोवीजन नहीं था इंट्रूश करवाया था नहीं था second amendment ordinance के थरो यह प्रोवीजोडा के प्रोवाइड तो much of the laws sustained on disposal of securities in tax year 2019 and onwards that has not been set off against the gain of the person from disposal of securities chargeable to tax under this section shall be carried forward to the following tax years and set off only against the gain of the person from disposal of securities chargeable to tax under this section but no such laws shall be carried forward to more than three tax years immediately succeeding the texture for which the loss was first computed banks or financial security उनकी तो income from business है उनके लिए तो income from business का पार्ट है उनको तो पहले ही मना कर दिया कि आपके लिए सक्शन अप्लाए नहीं होता है तो अब अपनी कंप्टेशन करेंगे और actuals की basis पे आप return में डिक्लेर करेंगे अपको से यह आता है कि एंसी सीपील का certificate तो कुछ और कह रहा है एंसी सीपील अपने इसाब से calculation करता है उनको तो यह नहीं पता कि आपके पास कोई ट्रेजरी बिल्स है उस पर कोई लॉस हुआ है इसमें मैं उसी पर आना चला था तो कैरी आउट पर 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 सेक्शन दा बोर्ड में प्रेस्क्राइब रूल्स ठीक है अब इसमें देखो बात यह थी कि कि अगर आपके पास आप तो यह चलिए ट्रैजरी बिल्स की बीग्जैम्पल दे रहे ना मैं तो वो भी इंग्जैम्पल नहीं देता मैं तो कहता हूं कि मेरी खाली से सिक्यूरिटी इसकी मैं ट्रेडिंग करता हूं मैं उसमें भी मैनिपलेशन कर सकता हूं कि बताओ बोल तो दिया तुमने करते हैं सब बते शेयर करो किस तरह करते हैं यह बहुत बड़ा भी मेरी नजर में बहुत होता है मैं बताओ है जिए आपकेषज स्थोप्शन करता हैं यह बता हूं वह ने में आपकेश वे नियंचे रिसे में घर ने पिर्ट में कचेश किरिए शेयर कना फ्रेड बहुत जाएं कि यह जाली काम है यह लिए हैं लेकिन हाउसिस कर रहे हुते हैं के लीगल है मैं आपको दूसरी सिचुएशन बता रहा हूँ आपने रोकर के तुरू शेर्स पर्चेस किये पचास रुपए का ठीक है आपने उसे पर्चेस कर लिया आपके पास कन्फर्म टिप है यार यह छे महिने में डबल शाह होने वाला है एक आप नगिन डपने पर्चास पॉले शयर खरीदा कि में ग्रुकर्स आपने ड़ाफने परस्नल ऐकौट में सबदें सदिन सिर्वाइल है वहाइला कि इच अग्रुट क्योंति आपने इस दिन सीटी के यादा तो बेच नहीं सकते हैं लिखेगा आपका किसके दूप रोकर के दूप आपने ब्रोकर अकाउंट में डाल दिया जिस दिन सो रुपएगा था है है और आपने फिर उसको बेचा एक सो दो रुपएगा अब जो NCCP again compute करेगा ना वह करेगा दो रुपएगा भी जब आपको लॉय कहता है कि आपको गेन किस तरह डिटेमाइन रहे चांसिटरेशन माइनस पास एक आपको गेन आ गया तो आपको गेन किसी तरह कंप्यूट कर दो एंसी सी पियल क्या कर रहा होता है जो मैंने आपको बता है यह कर दो रुपए पर आपका एक्शुल टेक्स बनता कितने पर 52 रुपीज यह लेचे फाइदा है बाइदा नहीं है लीगली फाइदा नहीं है ये ब्यूज है ब्यूज किया है और नसी सी पियल जो सर्टिफिकेट दे रहा है यह मेरे पास डॉक्र इंग्जैक्टि एक्जैक्टली देखो इवेजन तो हो रही है ना यह मैं आपको बता रहा हूं कि प्रैक्टिकली यह हो रहा है टेक्स्पेयर कहता है मेरे पास एविडेंस है मेरा गेन इतना है क्यों कि विफोल्डिंग एजन्ट किसको बनाया गौर्वर्मेंट ने NCCPL को NCCPL ने जो मेरा बेगस काटा वह मेरा सेपरेट बलॉग ऑफ इंकम है अब बात यह आती है कि मेरा गेन कितना होई रिटर्माइन कौन करेगा रएगा वह किस बेसिसे करेगा वैसे दो उसके पास है ब्रोकर का लेजर देखेगा वह लेकिन यह इतनी सारी नजर आ रही होंगी फिन लेकिन आपकी वेल्थ के सरी कंसायल होगी अगर आपका गेंज जाद है और एंशी सीपेल से काम आ रहा है तो कि इसी लिए मैं अपने जितने भी क्लाइंट से उनकी पूरी में एक्टेंसिव वरकेंग करता हूँ नहीं आप पूरा पूरा वह देखो वह चला सकते हैं लेकिन वह कुशन रेस करेगा ना अगर आप गेंड से लोफ एसेट्स में अगर वह फिगर डालो गेंज दिखाओ तो वह कुश्चन रेस करेगा ना कमिशनर उसकी असी की वेरिफिकेशन मांग लेगा यह मुझे लेकिन किसी भी दिन अगर टैक्स ऑफिसर ने अगर पकड़ लिया तो आप इसको वेरिफाय कैसे करा होगे उसने इसी की वेरिफिकेशन मांग ली लेट सपोज आप कुछ करते ही नहीं है आपका काम ही सिर्फ यह आप वो सुबह नौ बज़ उठते हैं आप सुबह नौ बज रिटर्ण अपना फाइल कर रहे हैं जो डिफरेंस आपकी वेल बढ़ रही है उसको आप इसी तरह अदर्स में डालने किसी दिन अगर टैक्स ऑफिसर ने पूछ लिया जो तुमने अदर्स में दिखाया हुआ है जिसके टैक्स नहीं दे रहे हो तुम इसकी वेरिफिकेशन अब देखेंगे तो यसे आपको ऐसे विर्किंग करनी है अब जैसे कि इन्होंने की तो और पन." रॉट्रींट में को फ्लो है लॉट्रींट मी तो और फ्लो है लॉस डिकलेर करने की कोई ही नहीं बढूट आपको बताता है आपको बताता है टेक्स ये 2021 में मेरा नेट लॉस था जैनियनली लॉस लॉस था अब लॉस को में रिटर्न ओफ इंकम में कहीं दिखाई नी सकता सिर्फ गेन एक्सेट करता है वो अब टेक्स ये 2022 में ने जब टेक्स की मेरी कंप्यूटेशन की टेक्स डिड़क्शन की तो उसने क्या किया टेक्स ये 2022-21 का लॉस जो है वो जैसे किया था और जो रिमेनिंग कैपिटल गें था उसपे टेक्स डिड़क्शन करके मुझे सर्टिफिकेट थमा दिया अब टेक्स ये 2022 का जो है मेरे पास वो तो मेरे पास सर्टिफिकेट तो है लेकिन मैं गेंग दिखा रहा हूँ क्युँ ब्रोकर का लेजर स्कमolen रिक घृप्य विए में निया तो लॉस इसको तो मैंज़स करूंगा नेश विए बिसनिस इंकम में करीफॉवर्ड लॉस इजस्मेंट के कॉलम में आप लॉट इसी तरह रिटर्न में इसका भी लॉस का कॉलम होना चाहिए जो कि नहीं जबूश दो लॉस ओन कैपिटल सेल ऑफ कैपिटल एसेट में दिखाते हैं मजबूरी यह ना क्या करें वह तो जुगाड है यार वो तो जुगाड है ना होना क्या चाहिए जब लॉओ कर रहा है करी फॉरवर्ड और अज्जस्मेंट लॉस की अज्जस्मेंट अलाव कर रहा है तो रिटार्इन में यह चीज होनी चाहिए क्योंकि यह कुश्चन बले ना इस तरह की चीज़े हर साल होती है अब इस ता हल यह होता है कि आप अपनी कंप्यूटेशन प्रॉपर बनाए आप अपनी प्रॉपर कंप्यूटेशन करें वर्किंग कर लें उसका वर्किंग पेपर एक बना ठीक है फिर जिस तरह आपको अज्जस्मेंट करनी होने करते करें अपने वर्किंग करने पर एंच्टेश्ट आपी है सब्सक्राइब अट्राइड मेरी इस था यह सहां पिर आज्चेत्ट संदिट्स यह अने अभर्किंग कि तो नेदो अध्स्किंग टेंग कि अपेट कानी उसक्तिक्षिए नेदुटिए में सब्सक्तिंग के सबसक्राइबnya जब 10-5 कि उसे सब्सक्राइब वे कि है only आप मुझे जो आपने वन्मन्ट टैक्स जो आपने पेग किया हुआ था उसकी एडजस्मेंट आपको नहीं मिल रही थी तहीं किया रहे हैं मैंने खुद पर्सनली तो मेरे साथ ऐसा को इंसिडेंस नहीं हुआ लेकिन ये शुडिसक्स हुआ तो और भी कुछ इस साल के रिटर्ण में नहीं आए थे लेकिन इस साल कुछ और इशुज नहीं खड़े हो गया इसकी बेस बना के ले जाओ कमिशनर के पास वापिस फिर भी कुछ नहीं हो रहा है करेगा मेंबर आई असल में मेंबर आई-टी करवाएगा मेंबर आई-टी करेगा आई से लोगाइ ये बाद में बिसके लिए एफ लागे बात में इसके लिए अब तेक्षिए एफ लुट्स आप लॉसे इंपुटिंग अंपूट प्टी जाओ निक्टैव अगर विए इट करेंच्ट्यूर नहीं चार्ज पूट्टिंग अटी नहीं पूट्ट्ट अच chargeable to tax under the head capital gains for a tax year a deduction shall be allowed for any loss on the disposal of a capital asset by the person in the year no loss shall be deducted under this section on the disposal of a capital asset where a gain on the disposal of such asset would not be chargeable to tax capital gain में क्या क्या है deduction shall be allowed for any loss अगर कोई मिसाल क्या तोर पर दो capital asset बेचे आपने एक capital asset पे loss हुआ एक capital asset पे gain हुआ तो सेट आफ हो जाएगा लेकिन अगर एक capital asset पे gain नहीं offer किया तो loss पी offer नहीं कर सकते दा लॉस arising on the disposal of a capital asset by a person shall be computed in accordance with the following formula cost of the asset consideration received by the person the provision of subsection 4 of section 37 shall apply in determining component a of the formula in subsection 3 no loss shall be recognized under this ordinance on the disposal of the following capital assets namely a painting sculpture drawing or other work of art jewelry a rare manuscript folio or book a postage stamp a coin or medallion NNT इसमें देखो अगर जूली पर्सनल यूज में है तो गेन नहीं है वो उस पे टैक्स नहीं है वो capital asset की definition से exclude हो गया अगर जूल्री आपने रखी वी इस न्यूट उससे है नहीं अगर और एक्जेंपल गोल्ड गोल्ड के लिए लेते हैं तो बिजनिस है ठीक है ना आपने लेके रखावा इन्वेस्मेंट पर पैसे रखूंगा पैसे की तो वेल्यू करे जाती है जो क्या भी आजकल चल रहे हैं लोग गोड़ खरीद रहे हैं क्यों खरीद रहे हैं डॉलर महेंगा उता जा रहा है पैसे की वैल्यू किरती जा रही है गोल्ड परिस्केट्स वह पर्सनल इसके तो नहीं तो वह आपक्या है capital asset capital asset पे गेन टेक्स है अब जूल्री अब जब अगर जूल्री की बात आती है तो जूल्री पे तो वैसे टेक्स नहीं है ठीक है ना capital asset की definition में नहीं है तो तो कोई capital gain नहीं है इसलिए उस पर कोई loss भी recognize नहीं होगा हाँ अगर gain आता है तो आप उसे gain on sale of assets में reconciliation में लेके जाते हैं और return में उसका कई impact नहीं आता है क्योंकि आपकी wealth disturb हो रही होती है तो इसी तरह jewelry जब आपकी बेचेंगे और उस पर loss होगा तो loss भी recognize नहीं होगा क्यों क्योंकि गेन भी recognize नहीं हो रहा था अब painting sculpture drawing और other work of art अब यह personal use में तो नहीं होता है इसकी मिलकियत है वो डिक्लेयर करें नहीं नहीं और इसलिए होता है कि प्लैट है ऐसे मैंने दिये नाम पे बीवी के रखा है बेगम को खुश करने के लिए जावी तेरे नाम पे प्लैट है अगर वह जूली जूलीयात की बेगम अपने मेंके से लेकर आई है इन दैट केस तो वह तो मिलकियत उसी की आपकी है नहीं नहीं तो आप उसे नहीं डिक्लेयर कर सकते हैं अपनी बैज बनेंगा अब पेंटिंग स्कल्चर ड्रॉइंग और अदर वर्क अफ आर्ट रेर मेनिस्क्रिप्ट फोलियो और बुग अपोस्टेज सेम और परस्टेग कवर अपॉइन और मेडलियन और एन एंटी अब यह जो मेरी इंटर्प्रेटेशन यह कहती है कि यह जो क्लॉज बी के इलावा जो है न ए सी डी इए एफ यह परस्टनल यूश के नहीं होते हैं हां एंटीक हो सकता है मैंने गर में शोपीश के तौर पर सजाद के रखता हुआ है कुछ चीज़ा ऐसी हो सकती है जो के मेरी परस्टनल इंटर्प्रेशन यह कहती है कि यह इंवेस्टमेंट पर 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 तो यह कैपिटल एसेट है इसका अगर आप इस पे टेक्स होना चाहिए जैसे पूरी दुनिया में होता है खास तोर पर यह पेंटिंग स्कल्चर ड्रॉइंग और अदर वर्क आफ आर्ट इस पे तो बहुत ज्यादा होता है मनी लॉंडरिंग इसी के तो होती है कोई टेक्स नहीं है पस्नल एसेट में दिखाया हुए न आपने परस्नल एसेट में दिखाया हुए कैप्टल एसेट की डेपिनिशन से बाहर क्यूंकि गेंड नहीं है इसलिए उसके लॉस भी नहीं होगा आपके डिस्क्रिशन पर ओपन एंगे एरिया एक्स प्लैनिंग कोई कदीम जुमाने की बुप कोई पुराने जमाने के सिक्के निकला आपने जमीन में खुदाई की सिक्क्त कोई खजाना निकलाया एक केस जैनियनली हुआ था मुल्तान में एक बर कराची टेक्स बार में बैटा वा था तो एक लॉयर साब थे वह अपना केस डिसक्रस करें केस नहीं मतलब एक इंसिडेंस उन्होंने बताया अब वह गोल्ड विक्वाना था किसी ज्वेलर के पास तो वह बिक्वेगा नहीं क्यों भी के लिए गार वाल फोन करें गॉर्मेंट को गॉर्मेंट वाले आ जाएंगे लाव वह यह तो सरकारी खजानी वह चाहरा था ब्लैक मार्केट में बिख जाए ब्लैक मार्केट वाले सुना अब उसको मेंड़ करें जो मर्दी है बना दिया कुछ हिंदु रिलीजिस स्टैच्यूज निकलेता है पूरे-पूरे गोल्ड के बहुत पुराने जमाने के गोल्ड कोई निकलेता है अच्छा खासा गोल्ड था हुआ हो तो होती है इस तरह की कुछ नायाब चीज़ है अब बनी लॉंडिंग आप कर सकते हैं आप तो वाइट इंकम बढ़ानी है ना आप पेंटिंग खरी दें कि अधिए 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 वह मेरे घर पे नहीं मान आए थे उनको बड़ी पसंद आगे उन्होंने का यह पेंटिंग मुझे बेच दो मैंगे बेच दिए उनको यह करना नहीं यह मनी लॉन्टिंगे तरीके बता रहां मुझे उठागी ले जाएंगे एपा यह वाले सक्शन 39 income from other sources income of every kind received by a person in a tax year if it is not included in any other head other than income exempt from tax under this ordinance shall be chargeable to tax in that year under the head income from other sources including the following namely dividend royalty profit on debt additional payment on delayed refund under any tax law ground rent your ground rent mobile income from property many other rent from sub lease of land or a building income from the lease of any building together with plant or machinery income from provision of amenities utilities or any other service connected with renting of building any annuity or pension any price bond or winning from a raffle lottery prize and on winning with a quiz prize offered by companies for promotion or sale of crossword puzzle any other amount received as consideration for the provision use or exploitation of property including from grant of a grant of a right to export or exploit natural resources any other amount received as consideration for the provision use or exploitation of property including from the grant of a right to export or exploit natural resources card when executiveice caucus is funding milky when in m person the hold more what paid के लिकिन मैंनी है stat of Main जमीन मेरी है इसमें से जो कुछ निकालना है न और निकाल होगे तुम जो भी निकलेगा फटन मुझे दो दोजार यह जो से क्या है? इकम में करॉब थे heart is the fair market value of any benefit whether convertible to money or not received in connection with the provision, we are exploitation of property. geben초 and any amount received by a person as consideration for affecting the position of a building or part there any amount received by a person from approve income payment plan or approved annuity plan under voluntary pension system rules 2005 and subject to subsection 3, any amount of fair market value of any property received without consideration or received as a gift other than gift received from relative as defined in subsection 5 of section 55. Subject to subsection 3, any amount of fair market value of any property received without consideration or received as a gift other than gift received from relative as defined in subsection 5 of section 85. The first gift was no one can give anyone. What have you done in section 5 of section 85? Yes, that includes relatives. English some which in your grandmother are still connected to the rainbow. other things like the grandmother'sna. någonting , that is all this is also जद्राँ दादा की रिलेशन में जतने भी आते हैं आपके चाचा पुप्पी चाची पुप उनके बच्चे और इसी तरह आपकी स्पाउस के भी इस तरह आपका नियाल द्री इसी तरह आपके सपाउस को इन्याम में जो कोई भी है है वह सारे आपके क्या है वेलेटिशन में ऐते हैं तो बहुत मतलब काफी बढ़ी हो जाती है की सर्कल काफी बढ़ा हो जाता है इस सरकल से बाहर किसी से gift लिया मतलब दोस्त हैं फुरिक से gift ले लिया और कि जुधे इंप संबने विख़ेंज हुआ है और अब आपने अपनी अपनी या फ्रेंट को आईफोन 13 प्रोम für मैक्स लिए खिष्ड कि चैया तो आपकी गलव भ्रेंट जो है वह से गिफ अधर इंकम वादर सोर्स डिक्लेयर करेगी तो कि गल्फरेंड रिलेटिव की डेफिनिशन में नहीं आती है अच्छा अब इंट्रेस्टिंग ली इंट्रेस्टिंग ली यह मैं क्या पढ़ रहे हैं कि इंकम फ्रॉम अधर सोर्से अगर रिलेटिव से आउटसाइड गिफ्ट है तो इंकम फ्रॉम अधर सोर्सेस का पार्ट बनेगा टेक्स देंगे रिलेटिव से बाँर सगर अगर रिलेटिव में से किसी से गिफ्ट लिया है तो उसके फैर मार्केट वैल्यू जो है वो क्या होगी मतलब एक वी आर वैल्यू अगर रिलेटिव से आउटसाइड है तो तो अधर सोर्स का पार्ट बन गया लेकिन अगर रिलेटिव से लिया है तो इंकम फॉम अधर सोर्स में नहीं आएगा अब मज़े की बात यह है कि अगर प्रपर्टी गिफ्ट होती है अगर प्रपर्टी गिफ्ट होती है तो उसकी कॉस्ट अलाओ नहीं होती है अगर प्रॉपर्टी गिफ्ट होती है तो उसकी फैर मार्किट वैल्यू की कॉस्ट अलाव नहीं होती तो इसके लिए प्लैनिंग क्या हो गई कि अगर प्रॉपर्टी बेचो कैस्ट करो पच्चे के नाम पर अच्चा दुबारा प्रॉपर्टी कर से लिए तक अरटी होन्य अगोर्टी बेच्च के सिंगा पर लंगर प्रॉपर्टी और multiple d एक सिर्स इन इक्वल प्रॉपोर्शन क्लॉज के किया था कि नहीं सिमिलर कह सकते हैं आप रेंट पे रह रहे थे आपका मकान मालिक आया खाली करो वही आप कहते हैं बेटा निकल इदर से मैं तो नहीं करता जा जो कर नहीं कर लें कोर्ट में भी जाएगा कोर्ट भी कहेगी अगर तुम्हें खुद को पर्सनल जरुवत नहीं है तो इसका टेनेंट कहा के रहने दो उसको तुम नहीं निकाल सकते हैं यह लौँ है जैनियनली लौँ है अकर आप ऐसे ही बस शुगल में अपने किरायदार को निकाल रहे ना त जाल सकते हैं अंटिल एन अंडलेस के आपकी मजबूरी ना ओ या आपकर टेनेंट आपको टाइम पर किराया ना देता हो नहीं कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं अगर्यमेंट पूरा करना है 11 मैनेदा आप लोग यह जोटा साल का एग्रिमेंट भी कर लेते हैं स्टेंप ड्यू जब तो कोड जो है वह अलाव नहीं करती है क्या आप शुगल में ऐसे ही किरायदार को निकाल बार करें नहीं जब तक आपका एग्रिमेंट वैलेड़े तब तक आप निकाल सकते हैं अंटिल एंड अनलेस कि आपकी कोई मजबूरी हो जाए आपकी मजबूरी क्या हो जाए कि आपके घर में कोई मसला निकल आया या आप फुद जो है वो अपने हंदानी घर में रहते थे अब सब भाई बेन अलग हो गए तो आप बेगर हो गए तो आप कहते हैं कि भाई मैं दूसरी प्रॉपर्टी क्यों फरीद हूं मेरा तो अपना फ्लैट है जो मैंने किराय पे दिया हुए मैंसी को किरायदार को निकल वाता हूं और मैं फूद रह अब इस तरह की कोई सिच्वेशन होती है आपने पांच साल का अब मकान मालिक को जरूरत है उसको अच्छी ऑफर मिल रही है उसको बेचना है उसको पैसोगी जरूरत भी है तो आप कहते हैं अच्छा बेटा यह तो अच्छी ऑपर्चूनिटी है पांच लाग रुपे दो भई मैं क्यों की खाली करूँ पांस साल का मैंने तुमसे एगрiem collector किया था क्यूं किया रहा इसलिए क्यांब़ मुझे पांस साल तक मुझे कोई तंग नहन करें और मुझे घर बदलने की जहमत नहां करनी पड़े इसलिए तो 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 तुमसे पांस साल का किया था है पका लेंडर काते हैं नहीं मुझे जरूट है मुझे पैसों की जरूएतका या तो मुझे झांडिव दो आपppeते मेरे पास थो नहीं है थो के तथा मेरे पास ये अपरशे थी है इच्षे पैसर विसे हो उप्रे जिए ख्रोपार्टिय सुम्हाली करो मुझा बä今日は नहीं है तो आप कहते हैं लाओ दे दो पांच लाग रूप है अगर ओनर को जैनियनली ज़रुत है कि ज़रुत है कि उसको प्रॉपर्टी बेचनी और पैसे चाहिए उसके लिटिकेशन में जा सकता है लेकिन लिटिकेशन में जाने का मतलब टाइम और पैसा दोनों आप कहते हैं भाई पोट वोट में कहां जाओगे लाओ पांच लाग रुपे मुझे दो क्योंके भाई मेरी भी तो कॉस्ट आएगी ना मैं दूसरा फ्लैट धूंदूंगा शिफ्टिंग करूंगा मुझे भी तो मेरा भी तो खर्चा आएगा ना व यह पूरी पूरी टेक्सेबल होगी जिस साल में ली नाइए तब सेक्शन तू क्या कह रहा है कि इसको आप डिवाइट करेंगे टैंगे subject to subsection 4 any amount received as a loan advanced deposit for issuance of shares or gift by a person in a tax year from another person not being a banking company or financial institution otherwise than by a cross check drawn on a bank through a banking channel from a person holding a national tax number shall be treated as income chargeable to tax under the head income from other sources for the tax year in which it was received अगर आपने किसी से लोन लिया किसी से अडवांस लिया है और अगर वो cash में ले लिया तो क्या है income from कुछ भी हो इसन्टली एक हाइट का जज्जमेंट आया है रिसेंटली आया है लेकिन वह भी पुराने सुप्रीम कोर्ट के पिसिशन्ज हैं उसकी बेशता है तो इस पाउसेज़ इमेडियेट फैमिली मेंबर मीमिमिलेट वैइन वाइ बेह्ं हम बच्चे नहीं अधिस जाते हैं आपके माबाप आपके बच्चें वाइफ हैं कि य आपके मीडिये इंडियेट फैमिली मेंबर से से अगर आपको कोई कैश में गिफ्ट मिला है तो वह वैलेड गिफ्ट है तो काफी बड़ा है जिसको जाना हो जा सकता है करेंगे हम करेंगे इसके लावा नहीं यह आपका पेज नंबर है सिक्स्टीन कि इसमें जो एक्जांटल टीवी ना इंकम प्रॉपर्टी की वह आपको जरूर एक्सराइस कीजिएगा उससे आपको काफी चीज़ें आपने अभी तो डिसक्स कर लिए अभी आपको समझ में आ गया दो दिन बाद आप यह सारी बाते बूल चुके आंगा लेकिन अगर आप यह एक्सराइस करेंगे ना तो एट लीस्ट कुछ आपके दिमाग में जो है ना वह दिमाग के किसी कोने में बैठा रहेगा क्या यह यह मैंने लिग के किया था तो यह यह है यह सिनेरियो इस टरह से होगा सब्सक्शन फोर अच्छेयर व्हिर सब्सक्शन थी शल नॉट आप्लाइट वर सेल अव गूड्स और सप्लाइए ऑफ सर्वेसिस तो उसके ओपर एप्रोविजन अप्लाइं नहीं मतलब अगर आपको किसी सप्लाइब के अगेंस कैश में एडवांस मिल गया है न तो वो आपकी इंकम स्वामधर सोर्सेज नहीं है whenever looking for sales tax key section 73 apply for even any profit on debt derived from investment in national saving deposit certificates including defense saving certificates paid to a person in areas or the amount received includes profit chargeable to techs in the text year or guess proceeding the text years in which it is this see कि नेशनल सेविंग डिपॉजिट सर्टिफिकेट डिपेंज सेविंग सर्टिफिकेट से भी क्या है इंकम फॉम अदर सोर्सेज हैं अधर सोर्सेज में तक्रीबन आप कहलें के एटी परसंट जो आइटम्स दिये वह ना वह एफ्टी आर में पॉल क्यों मतलब एटी आर में क्यों रखते वह यह एफ़ी आर ने अपनी के लिए रखते वह कौन इनकी वेरिफिकेशन करता फूरेगा एक्स पेयर के लिए भी आसानी है ना एक्स पेयर भी कहता है कि यार बस जो कट गया हो खतम जान सूब गए और FBR कभी FBR कभी resources बचते हैं कि इन में कोई deductions होंगी उनको verify करना कितना मुश्किल का होगा है तर प्र पर्सेंट डियां अज्वेलि होगी मृट थक भान न छिए जर ऑ किव साथ फिए थिर मैं डेंट आ ट्वस्किशněर को डीच्विडिक वडिन applicable if the profit had been paid to the person in the tax year to which it relates इसका क्या मतलब है इसका आपका जो प्रॉफिट है वो हर साल आपको मिल दिफेंज सेविंग सेटेट नेश्नल सेविंग सेटेफिकेट अप क्या करते हैं अच्छा यह लोग क्या करते और यह यह लो नहीं नहीं काटते हैं आप मुसीबत यह होती है कि आप्षन होता है आपके पास या तो हर साल जा के प्रॉफिट ले ले अपना या तो आप मिच्वरीटी पर प्रॉफिट लें अगर आपने किसी कमर्शल बैंक के खुल लिए वह न तो तो कमर्शल बैंक हर साल आपके अकाउंट में क्रेट कर देगा और टेक्स भी खुदी काट लेगा लेकिन अगर आपने डायरेक्ट नेशनल सेविंग इंस्टिटूट से लिया हुए ना तो वो लोग नहीं काटने लग गए हैं पहले नहीं काटते थे पहले नहीं काटते थे तो वहाँ पर मुसीबत क्या थ कि अगर किसी ने एक साथ ले लिए गाम तो वह फश जाता था वह पर स्किस तरह से जाता था कि जिस साल लिए उस साल डिक्लेर कर रहे हैं मैंझ तो उसके पास ऑप्शन था के वह कमिशनर के पास जाए और से अलग अलग रेट से करके इसका रिक ले ले लाए तो फ्रेट भर रहे हैं तो प्रेट नियुक्त विपट जया है। इसमें यह बहुत इंपॉरेंट यहां पर यह प्रोवीजन यह अप्लाए होता है यहां पर यह किस तरह से अप्लाए होगा कि अगर मिच्योरीटी पे मिल रहा है सारा अगर मिच्योरी पे मि रहा है वह INSkim Him minutes निया का मतलब क्या हो गया नार्मल के उप्ट डींगे अग्र आप साल की मिल रहा होथा को थो थर्टी-शिक्स मिल्यां से कम होता किस यह प्ल s जरूरी नहीं है आप जाएं अगर कोई अच्छा कमिशनर होगा वो कर भी देगा मैं जानता हूं बहुत सारे कमिशनर्टे नाम नहीं ले सकता लेकिन कर देते हैं कम अच्छे कमिशनर होते हैं कभी भी नहीं करेंगा सेकंडली अगर टेक्सपेयर खास दोर पर सीनियर सिटीजन होता है और वो खुछ जाके बैठता है ना तो लाजमी काम होता है फिर चाहिए करप कमिशनर भी क्यों ना वो करके देगा क्यों क्योंकि उसे पब्लिक के सामने अपनी इमेज अच्छा रख अगर एज़ा कंपनी इंपलॉई जाओगे और अगर कंसल्टेंट जाओगे तो अगर करप कमिशनर होगा ना तो वो तो यहीं बोलेगा बकरा आगया चुरी के निचे अगर ओनर खुछ जाता है और अगर इल्कुल केस होता है इसमें देखो अगर करप कमिशनर होता है ना तो उसके साथ लड़ना बहुत मुश्किल होता है कि यह चीज्व हमेशा याद रखना कि कुछ कमिशनर ऐसे हैं कि जो बड़े से बड़ा चैंपियन होगा ना इंक्रम टेक्स ओर्डिनेंस ता उसके भी अबा होते ह और कुछ ऐसे होते हैं जिनको लौ का अलिफबेन ही आ रहा हुता है मेरे कि इतने फटे हो चुके हैं एक को तो मैं यह उठा के मारने वाला दो उसको पानी का विपास है आद में कमर्शल इंपोर्टर इसका विद्वल्डिंट एके नहीं का जू नहीं का तो क्यों नहीं हूना को चनल श्रक्षा का चक्टिट को महने के अट्यक्ट को पोल जाओ सब शक्टेक्टिशन अच्छन की आप शक्क्ट निंग को चला किना लड़ा पूल जिया है यह तो मैं बहु बहुत सारे अंडर्टेकिंग लिया हूं मैंने का यह लॉप में लिखावाई पड़ो तो यह इस लॉप पे तो इतने सवाल उठ सकते हैं मैंने का जाओ उठाओ असेंगली में सवाल यह क्यों बनाया है लो तो है न क्यों हुआ था है मैं इस्टरोड की परचेश अ किमर्शल इंपोर्टर है शाढ़े चार पर्शंट से किटने हो गए कि तन साव लगाँ पीश करोड का साढ़े चार परशंट कितना हुआ को बांदैत आ मैं तो तो आस लगा के बैठा हुआ था नौ लाक रुपए की डिमांड निकालूंगा अलॉंग विद डिफॉल्ट सर्चार्ज पैनल्टी जब उसको यह दिखाए उसकी शकल मतलब काटो तो खून ना निकले उसके हाथ के उसको पता ही नहीं था यह तो और वो डिप्ती कमिशन तो इस तरह के लोग इस तरह के भी बैठे हुएं और बहुत से ऐसे बैठे हुएं के जो के जीनियस माइंड जीनियस माइंड और इसी तरह बहुत सारे अच्छे लोग भी हैं बहुत सारे अच्छे लोग भी हैं बहुत सारे अच्छे लोग भी हैं मैंने कितनी बार अपने केसिस मेरिट पे करवाएं मेरा एक्सपीरियंस से कहता है जितना ओपर जाओगे नोट जो है उसके डिनॉमिनेशन भी बढ़ती जाएगी कोशिश होनी चाहिए कि आपकी डॉक्यूमेंटेशन इतनी स्ट्रॉंगों के जल्वती ना पर चाहे आपकी चाहे अगर आपकी लूप हो भी ना तो उसको कवर अप करने वाला होना चाहिए और में मैं नहीं देता मैं लड़ जाता हूं मेरी फाइले पड़ी रहती है मैं पूरे डिपार्टमेंट में मैं बदनाम हूं कियों किसमें बदनाम हूं यह कमिशनर्स की यार यह आगया है यह कुछ नहीं मिलेगा क्यों नहीं मैं सारे डॉक्यमेंट्स देता हूं ढूंबते रहो कुछ अब धून मैं इनकी साइकी से खेलता हूं इनके पास इतना टाइम ही नहीं है कि फाइल को इचेक तरहें इनके पास लिट्रली इनके पास टाइम ही नहीं वह यह कहते हैं क्या दोगे मैं फाइल चेक कर लो पिर निकालों गेंगे तरहीं वजाएं यही वजाएक मैं रिफंड का थाइव परसेंट सिंपल इंकम टेक्स का सेल्सेक्स का है फाइव परसेंट से लेके फुकी इंपरसेंट करता ही लिफंड एडवांस टेस्त में यह भी करवा सकते हो यह भी करवा सकते और नहीं के इंकम कर गेंश्री आजस्स तरल इस साल बड़ा इशू क्रिए हो गया था के रिफंड अजस्में अलाव नी हो रहा थो जार बाइसमें अलाव किसका और है इसने सब्टाइस सब्टेंबर को तब डिफंड अप्लिकेशंस फाइल कर दी थी वह उनका an election under subsection 4a shall be made by the due date for furnishing the person's return of income for the tax year in which the amount was received or by such later date as the commissioner may allow by an order in writing this section shall not apply to any income received by a person in a tax year that is chargable to text under any other head of income or subject to tax under section 55 awake six seven or 70 section 40 deductions in computing income from chargeable under the head income from other sources subject to this ordinance in computing the income of a person chargeable to tax under the head income from other sources for a tax reduction shall be allowed for any expenditure paid by the person in the year to the extent to which the expenditure is paid in deriving income chargeable to tax under that head other than expenditure of a capital nature we expect the deduction stick to the room is that the list of other sources can dividend FTR make a new loyalty FTR make a new profit on debt for a name additional payment on delayed नहीं इन स्ब्सक्राइब कोई नहीं ग्राउंड विफ्टेयार मी नहीं है लेग्स चाहिए इनक्राइब अब इनक्राइब इनका इनके डिटीक्शन्स क्या सकती है कि फिल्डंग अंशी और फिल्डिंग के साथ में नहीं किस में मिलता है कि यहां पर किया इंकम इंप्रम प्रिशेशन तो मिलेगा नहीं सो이्टू anime अपने सेपरेट उसकी इंकम चार्ज उसके पैसे चार्ज किये उसके अगेंस आपने पेमेंट्स भी की तो एक्सेंस अलाओंगे जो नेट आपकी रिसीट होगी वह इंकम हो जाएगी आपिसा आजो सेक्षिन पर तुटिबे a person receiving any profit on debt chargeable to tax under the head income from other sources shall be allowed a deduction for any zakat paid by the person under the zakat and usha ordinance 1980 at the time the profit is paid to the person अब ये कोई करता है अगर कोई नहीं कर पाता और बैंक काट लेता है जकात तो फिर क्या होगी आपकी अगर लेक्स्टेंस होगे लिए वो तो आपको मिलता है टैक्स क्रेडिट में दो तो से सेट्रट ली टैक्स क्रेडिट में मेंना गजैंगें इन जोनेशन एक चैरिटेबल डिनेशन्स पर रहा चैरिटेबल डिनेशन सब्सक्राइब करेंग और रुसकतुम disciplined फंड में इंवेस्मेंट का फितर हो गया लाइफ इंशुरेंस लाइफ इंशूरेंस है लाइफ इंशुरेंस पादम नहीं हो इसके लावा वो इनवेस्मेंट नहीं जो कमर्शल स्थे उनके तो खेर पहले ही खतम होगी थी अब बस गिंती के दो चार ही रह जाएं चाइड़ एजूकेशन का रह गया है वो मिलता है लनेटक्त के बच्छों की स्कूल फीजिक जो उठी यो अलग है यह जो आके बच्छों की स्कूल फीज होती है उसमें स्कूल उएक सारी चीज यह स्पोर्ट्स फीज ये वो फीज तो जो ट्यूशन फीज वोटी न उस ट्यूशन फीज का 5% आपको टेक्स क्रेट मिलता है इसने वन मिलियन वन मिलियन वन मिलियन वर एक्सेबल इनकम अगर एन्वल आपकी 1 मिलियन है तो आपको उनको टैक्स क्रेडिट मिलता है उनकी लेकिन नहीं है यह तो सबके लिए चल्डर्न एजुकेशन का तो सबके लिए इस पर नहीं है इस पर नहीं है इसको मेरे खाल से नहीं थी कर लूंगा शाहर में गलत कर रहा हूं लेकिन प्यूशन फीज का 5% अब जो स्कूल फीज का जो वाउचर आ रहा होता है ना मंतली फीज उसमें काफी सारी चीज़ों होती है इस पोर फीज औगाई चो लिए लगरी फीज उगाई लगए लगवी जीज सो गई इस अभरेशी इसक यचिंग का 5 पर संट पूरिलेलो no deduction shall be allowed to a person under the section to the extent that the expenditure is deductible in computing the income of the person under head under another head the provision of section 21 shall apply expenditure is of a capital nature if it has normal useful life of more than one year carry forward of capital loss where a person sustains a capital loss for a taxpayer under the head capital gains herein after referred to as a capital loss the loss shall not be set off against the person's income if any chargeable under any other head of income for the air but shall be carried forward to the next year tax year and set off against the capital gain if any chargeable under the head capital gains for that yeah for example section 59 page number 14 thing you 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 एग शजब कि अगेंट विजुच़ थासे एक विजुन के तैक्स अभए वीड आपकी तोतल पादुटरी पॉन ひसे ने इसके हैं तरह होता है आपकी टोटल िनकम हो दgos रिया कुछ कि अयए इसारी टेक्से बल्टॉब को होती है टोटल टेटिवल इंकम बनती है जो applicable tax rate होगा वह ठीक है लेकिन आइडिया इस विज्शनेस लॉस बिजिनिस इंकम से सटॉफ होगा इन लॉस ऑन अदर सोर्स ओफ इंकम इंकम फॉम अधर सोट से इड़ रॉस लॉस कैपिल डेन से सटॉफ होगा तो नहीं है इसी तरह प्रॉपर्टी में भी कोई लॉस नहीं होता इस कैपिटल लॉस के मुझे एक्जांप्ल दो जल्दी से दो टाइम ओवर हो गया है इंकम फ्रम बिजनेस नहीं है आप अगे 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 आपने आधी बात कह दी आधी बात कंप्लीट तरहें मेर पास प्राइविट लिमिडिट कंपनी के शेर्ज हैं ना लग लग प्राइविट लिमिडिट कंपनी तरह ना माले अंग लुग क्या हूं मतलब शेर ओड़ा हुए लगधा है इस पर लॉस्वा अब 2021 में मेरे पास बूसरे सोर्स विस इंकम बिजनिस भी है डिविदेंट भी है डिविदेंट इंकम वादर सोर्स में आ रहा है अब वो तो एफ्टी आर डिविदेंट इंकम ठीक है लेकिन प्राइवेट इमिलेट कंपनी के शेर्ज जो बेचे जो उसके लॉस हुआ इसको क्या मैं इंकम साम बिजनिस से सेट आफ कर सकता हूं नहीं करता हूं इसको मैं से करूंगा कैपिटल गेंस से भी करूंगा अब कै अगर गाड़ी बिजनिस में वो नहीं तो तो बिजनिस इंकम ना आजाता है दस यह है कोई और परसनल एसेट अगर आपने बेच दिया इस पॉइंट इस के कैपिटल एसेट पे अगर कोई लॉस हुआ है वह करी फॉवर्ड होगा तो वह कैपिटल गेंच एगेंस इंट्विसनिस इंकम के अगेंस इजस्ट नहीं हो सकता है करी फॉर्वर्ड अप्लाउस नहीं था ना है यह कोई इंट्विसन की कंटिनुविटी में देख लेके चल रहे हैं करी प्लाउस नहीं में पिले लॉबद टे हैं में और न थी जओन गर Làमांगोर सराफ लॉद आरॉ नहीं वे पिले करते होगें but no loss shall be carried forward to more than six tax years, immediately succeeding the tax year for which the loss was first completed. Where a person has a loss carried forward under this section for more than one tax year, the loss for the earliest tax year shall be set up forever. Same as business law. Income of joint donors. For the purpose of this ordinance and subject to subsection to where any property is owned by two or more persons, and their respective shares are definite and ascertainable, the person shall not be assessed as an association of person in respect of the property, and the share of each portion in the income from the property of a tax year shall be taken into account in the computation of the person's taxable income for that year. This section shall not apply in computing income chargeable under the head income from within. तो ये किसकी बात हुई तर जिसकी इनकम फ्रम प्रॉपरटी अगर कोई एक प्रॉपरटी जॉइंड ओनर्शिप में हैं, आप दोनु पार्टनर ने, आप दोनु ने मिलकर एक प्रॉपरटी खली दी और उसे चढ़ा दिया रेंट पे रेंट पे दे दिया, प्रॉपरटी जॉइंड ओनर्शिप में है, तो आप दोनों इंडिविजुली कोई शेर भी डिटर्माइंड होगा, जो प्रॉपरटी आपने खरीदी है, इसमें कोई ना कोई शेर तो डिटर्माइंड होगा ना, कि इतना परसंट शेर आपका है, इतना परसंट शेर आप होगी आपकी इंकम देने होगी सिंतरा जोड होगी आपने जिसको को दियत 10 एक्षित और act कर अलग करे कि एंक अलग बिद्रोल करेगा और आप अगर दोनों की इंकम डिवाइड होके पि लोट एक्जीबल लिमिट हो जाती है संध्यलाग मैं जाती है तो टिक्स जी क्लेर हुई बात यह नहीं है डिस्पोजल एंड एक्यूजिशन ऑफ एसेट्स यह छोटे-छोटे प्रोवीजन है पंद्रा लाग से उपर अगर एन्वल रंड इंडिवीज्व और एओपी के लिए अगर कंपनी है तो चाहे कितना भी रंड दे रही हो टेस्ट विद्विदोल करने अपर्सन वू होल्ड एन एसेट शेल बेटेट इस हैविंग मेड अदिस्पोजल ओफ दे एसेट अपर्सन पार्ट विद ऑनर्सिप अपर एसेट इंक्लोडिंग वें अपने बेच दियो या आपने एक्सजेंज कर लियो यह गाडी तुम रख लो वो गाडी मुझे देदो ट्रांसफर्ड और डिस्ट्रिबूटेड डिस्ट्रिबूटेड क्या मतलब अब बचों बचों में बादी प्रोपर्टी या चैनल ओगे यह रिडीम रिलिंक्विश्ट डिस्ट्रॉइड लॉस्ट एक्सपाइड और सरेंडर इसमें क्या आ जाते हैं प्राविट कंपनी के शहर्ष वगरा कि अधिकाल कर गए थे उनकी वेल्ग में से प्रोपर्टी इस्ट्रिबूट हो गई तो जब इंतिकाल फर्मा गए तो जो शक्स इंतिकाल कर गए थे उनकी वेल्ग में से प्रोपर्टी क्या हो जाएगी निकल जाएगी तो जो बचेंगे नाम पर आजपर हुई वह इनकी वेल्ग में एड हो जाएगी और तो सब्दूेंस क्लेंस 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 ऐ वह वह गई है यह वह जो ए ना इस पे एक्जम्टेंशन है इसका क्लॉज मुझे याद नहीं आ रहा पार्ट फॉर सेकंड शेडूल में है इसकी एक्जम्टेंशन तो क्लॉज मुझे याद नहीं आ रहा लेकिन ये एक्जम्ट आप इस देट पे ट्रांसफर हो जिस देट पे ट्रांसफर हो जिस दिन आप जाके दस्टाफ़ करेंगे रजिस्टार आपको सर्टिफिकेट देगा ट्रांसफर गा वो देट काउंटी गाई आपके नाम पर ट्रांसफर नहीं होई आपके नाम पर ट्रांसफर क्यों नहीं होई आपने जमा कर आए बहुत कामी रुका हुए वह था एक बार एक साल तक कोई कामी नहीं हुआ तो इस तरह के केसिज में सिर्फ टाइटल डॉक्यूमेंट ट्रांसफर नहीं हुए कि सब्लीज एक्जिक्यूट नहीं हुई इस वज़ा से आपकी एक्क्यूजिशन डेट आगे की नहीं होगी आपकी एक्क्यूजिशन डेट वह कहलाएगी जिस दिन आपको पशेशन मिल गया प्रॉपर्टी आप ही किया आपने पैसे दे दिये सिर्फ टाइटल आपके नाम पर ट्रांसफर नहीं हुए लेकिन पशेशन आपके आपको मिल गया है तो वही डेट आपकी कांट की जाएगी अगर आपने पैमेंट ना की हो पूरी या पैमेंट पूरी हो गई है लेकिन आपको पॉसेशन नहीं मिला अब यह जो मैंने आपको बताया था वह पगड़ी सिस्टम होता है अब वह क्या होता है आपने पैसे भी दिये वे होते हैं ठीक है लेकिन आपके नाम पर नहीं होती तो यहां पर आपको कह सकते हैं कि आपके पास पॉसेशन तो मेरे पास है मैं तैसे भी मैंने दिये हैं ठीक है ना तैसे भी मैंने दिये हैं पॉसेशन भी मेरे पास है तो यह वाला केस्ट से तो अप्लाय हो गया मैं उससे अपनी प्रॉपर्टी दिखा सकता हूं क्यों क्यों कि यहां पर यह क्या कह रहा है परसन इस ग्रांटेड एनी राइट जो पगली सिस्टम है ना उसमें आपके पास पशेशन तो है आपका राइट कुछ भी नहीं है जिसके नाम पे प्लॉट है ना वो चाहे कल को बिल्डिंग पे बिल्डोजर फेर दे आपकुछ नहीं कर सकते है यह पगली सिस्टम है इसी वजासे इसको इल्लीगल करा है लेकिन हो रहा है और इसी लिए पगली सिस्टम वाले जितने भी प्रॉपर्टीज होती है वह वेल्ड में नहीं दिखाई जाती है अगर दिखाया भी जाता है ना तो इसको एसेट्स ऑन अदर्स नेम लिटाया जाता है इसी तरह बहुत सार होती है जो पावर पे उसको भी आप प्रॉपर्टी नहीं भी नहीं इसको है लिकिन के पॉपर्टी ich q data किंगे किराए पने नाम पर ट्रांसफर्फर नहीं करवा सकते, इसका मतलब आपका उस प्रॉपर्टी पे कोई राइट ही नहीं आप्लिकेशन ऑफ पर्सनल एसेट बिजनिस शेल बीजिनिस यूज बीजिटेट अग्यूजिशन अप्ट अप्ट अप्लाइट अप्लाइट अपनी गाड़ी पर्सनल यूज की थी वो बिजनिस के पिटल में डाल दी क्यों डाल दी पर्सनल गाड़ी थी बिजनिस में यूज कर रहा था मैं बिजनिसमें हूँ अपनी चोटा बिजनिसमें हूँ पर्सनल गाड़ी थी पर्सनल में यूज कर रहा था बिजनिसमें कोई एक्पेंज नहीं थे इस गाड़ी को बिजनिस केपिटल में डाल देता हू इसका डाड़ी मेरे नाम पर बिजनेस नेम पर नहीं है लेकिन मैंने क्या किया पर्सनल वेल्ख में मैंने चेंजेश की गाड़ी अटा दी बिजनेस कैपिटल बढ़ा दी और बिजनेस में डाड़ा दी यह होती है टेक्स प्लैनिंग in this section business asset means an asset held wholly or partly for use in a business including stock in trade and depreciable asset and personal asset means an asset held wholly for personal use purchase of asset through banking channel notwithstanding anything contained in any other law for the time being enforce no person shall purchase immovable property having fair market value greater than five million rupees or any other asset having fair market value more than one million rupees otherwise than a cross check drawn on a bank or through cross demand draft or cross pay order or any other cross banking instrument showing transfer of amount from one bank account to another bank account यह क्या कह रहे हैं नॉट स्टेंडिंग अनिफिंग कंटेंड इन अदर लोग माश सिवाए किसी और लोगे for the time being in force जब तक यह income tax ordinance in force है किसी भी शक्स को कोई भी mobile property पचास लाग से उपर से ज्यादा मालियत रखने वाली प्रॉपर्टी कैश में खरीदने की इजाज़त नहीं है और प्रॉपर्टी लोग इजाज़त नहीं दे रहा ना मैं कर लेता हूं आओ खाड़ लो मेरा कुछ तो इसका कॉंजिक्वेंस प्रॉपर्पर्पर्टी फेर्मार्केट वेल्यू मेंस वेल्यू नोटिफाइड वा तो फेर्मार्केट वेल्यू सेक्शिएट इन केस ट्रांजेक्शन इस नॉ अगर आपने प्रॉपर्टी खरीद लिए कैश पे जब आप बेचने जाएंगे कैपिल गेन होगा कैपिल गेन पूरी पूरी सेल पूसीज़ को होगा जो आपने खरीदी है ना खरीदने की कॉस्ट आपको लाव दियो एफबी आर वेल्यू पे खरीदी थी पांच करोड का चेब परएड़ लिए अगले साल दाफेली पांच करोड पही अगर कैश पे खरीद आय। है और फांस करोड प्री बेचा तो पूरे पूरे के पूरए पांच करोड के हैं कैपिल गेंग अगर चेक्स सो पेमेंट की थी कैपिल की धी शेयरो लह नो टो आप कि फाइलर नौन फाइलर का चक्कर ही खतम आप तो किसी को भी अलाव ही नहीं है अब सिर्फ टेक्स पाइलर के लिए बस सिर्फ यह वह है कि उसको टेक्स पांस परसंट एक्स्ट्रा देना है इ fasten रहें इसी कि यह भी छिआ आप इसे जो जो हएल होगा मतलब फाइलर नोन पाइल रोडह कई भी बूर्ट और एक्टिव टैक्स पेयर एक्टिव टैक्स पेयर तूरैक्स प्रिते करेगा कि poshend कि अ कि यह क्षोण के से छेट 18 अगर पर्सनल एसेट है तो कोई फरकी नहीं पड़ता इसलिए तो गाड़ियों में इतनी इन्वेस्मेंट गुशी वी तो इसलिए अब रुप गई है क्योंकि बायर नहीं मिल रहा है कि चलें जी आजाते हैं मोस्ट डिबेटेबल सेक्शन सेविनी टेक्स औंडीम्ड इंकम यह लास्ट टॉपिक है अर अंट यह लिए पिक्षण को एंट डिए टेक्स और मिल इल्प आट है आट C आसी को पर चाट ऑन ऑन डिए Кट्ょड को एठीज को सब्क्ट में इस एंच केंप लख ऑलिए musste recording value of capital assets situated in Pakistan held on the last day of tax year excluding the quality कि अब से पहले पर यह रेखें कि यह किस के ओपर लग रहा है रेजिडेंट परसंट जो रेजिडेंट परसंट है ना उसी को देना है उसी के ओपर है किस पर है एन इंकम चाजेबल टुटेक्स अंडडिस सेक्ष ऐन अपूंअट इक्वल तु 5% अभ ही 5% कि तुम आपट किसका 5% पाइब करेंट वैडि अधे उसक्तेट यह उसकिडेंट इसक्शी एचेश्च अवही यह वंड-वैई एक विए वेल्यू लेटिस कौन सी है वाइस मार्च बहुतर वाइस अच्छा एक्स्टोडिंग देफॉलएं कौन कौन सी वन कैपिटल एसेट ओन बाइन परसंट कोई भी एक कैपिटल एसेट चाहे वह आपके यूज में हो या ना हो सबसे बड़ी वाली प्रॉपर्टी है उसको कर दें उसके बाद जितनी भी प्रॉपर्टी बजटी है उसका इंकम बनाएं कितनी फाइफ परसेंट ऑफ फेर मार्केट वेली अभी कानी यहां पर नहीं आगे चलिके और भी चीज़ें अन्सने. सल्फ ओंड बॉजने प्रॉपर्टी जहां से अप बिजनस भी कर गें। Self-Owned Business Premises from where the business is carried out by the persons appearing on the active taxpayer list at any time during the year. आपकी Business Profile में वो Business Name आना चाहिए. जिस Business में आपने यो यूज किये. और एनी टाइम दूरिंग दैया. मतलब? इसका मतलब यह देखो यह ऊपर क्या कहरा है कि Last Day of Tax Year है. Last Day of Tax Year में आपके जितनी भी Properties हैं, वो सारी है subject to section 7-E. अधनलब 30 June को आपके पास जितनी भी Properties हैं, उसके उसकी Fair Market Value का 5% आपकी Income है. अब उसमें से एक्सलूजन एक्सलूजन क्या है एक कैपिटल एसेट को इसा भी आप अपनी मर्जी से एक्सलूट कर दे हैं उसके बाद दूसरा करें सेल्फ ओन बिजनेस प्रेमिसिस फ्रॉम वेर बिजनेस इस करेड आउट बाइद परसन अपेरिंग अन्द एक्टिव टै कितना असान नहीं है इसका कर सकते हैं लेकिन इसके लिए को क्या करना पड़ेगा डॉक्यमेंटेशन आपको बताना आपको अपनी प्रॉफाइल बिजनेस प्रॉफाइल में बिजनेस एड़ करना पड़ेगा उस बिजनेस को एसोशेट करना पड़ेगा उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी किसा तो आप यह कर सकते हैं ज़रूरी नहीं हो सकता है रेजिदेंशल प्रॉपर्टी यह बहुत सारी हो रहे हैं कहां से सकते हैं आपने सिर्फ ऐसे कागज में बिजनिस एड़ कर लिया कि अपनी प्रोफाल में कर लिया एभी सी एंटरप्लाजी भी सी एबी सी इंटरप्राइस एबिसी इंपेक्स एबी सी ट्रेडिंग कंपनी यह अलग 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 सिदेंश का लिए और उन अलग-अलग आप अकाउंट को ले इसमें ट्रांजेक्शन जो तब यह तब आप यह कर सकते हैं परसनल वैल्ट में डिकलेर होती है ना ठीक है तो वह इसमें आप आ सकती है बिसनिस में जो रही है प्रोवाइडिट के वो डारेक्टर्स हों इसको कर सकते हैं कर सकते हैं कर सकते हैं सिर्फ एक अंडर्टेकिंग गने कि पचास वाले इस सम्टीव पर क्वेड़ से बोड रसीलुशन पास होगा और अडर्टेकिंग वनेगे Self-owned agriculture land where agriculture activity is carried out by person excluding farmhouse and land annexed there too. Agriculture property जापर अगर अगरिकुल्चर अच्टिविटी और यो except farmhouse, excluding farmhouse, farmhouse नाइट. Capital asset allotted to a Shaheed or dependent of a Shaheed belonging to Pakistan Armed Forces. शहीद या शहीद के घर्वाद, dependent. A person or dependent of the person who dies while in the service of Pakistan Armed Forces or Federal or Provincial government. देखता जा मुस्कुराता जा. A war wounded person while in service of Pakistan Armed Forces या इनको ये जैनियन है. ये शहीद ये जैनियन है. ये war wounded person जैनियन है, ठीक है, यार, जंग में जखनी हुआ. मुल्क के लिए जंग लड़ा था ना. ये जो है न, ये आ परसंट डिपेंडेंट आफ देपरसंट वो डाइस while in the service of Pakistan Armed Forces, Federal or Provincial Government, ये ना जाये ज़े. ये जो तो ये, कैसी बात करते हुआ है या तुमुका तो मुल्क है, वी आर ब्लडी सिविलियन्स. और ये लेकिन ये भी क्या है, ये इसमें कौन सी प्रोपर्टी जो डिपार्टमेंट ने अलोट की है न, वो प्रोपर्टी. ये नहीं कि आपने अपनी पैसो से लॉट खरीदा हुआ है, डिफेंस पेस फोर में छेसो गस का बंगला, आपने अपने पैसो से खरीदा हुआ है, वो आपको पाकिस्तान आर्मी ने लॉट नहीं किया, तो वो बंगला इसमें नहीं आता, वो उसमें आपको टैक्स देना ह बिल्कुल उससे हो जाएगा एनी प्रोपर्टी फ्रम विच इंकम इस चार्जबल तो टेक्स अंडर ऑडिनेंस एंटेक्स लेवेबल इस पेड देर रहा है अ इसमें प्रॉपर्टी एक्सन के हैगे अगर आपने पर पर्शस्ती एन पर चेश सुर्व पर्चेजियर की सारण अगर आपने पर्से अनरे मधर नाइस उसलिए कैज्ड ऑफ इयौ फर्टेश के ने इस तो वह प्रोपर्टी भी किया है इससे एक स्टूटी जब आप पर्टी पर्चेस करने जाते हैं तो आप से टू परसंट टेक्स कलेक्ट करता है रजुस्ता पर्चेस करने बद जितनी भी सुसाइटीज या टांस्टरिंग ऑफरिटीज है वह भी लीगली बाउंड है ना आप तो टू थाटी सिक्स के चार्ज करने लिए नहीं कर रही तो फिर तो वह पर्टी गड़बड है ताइमा बिल्डर्ज वाला जो आप अगर देखेंगे को सुराब गोटी तरफ जो इन्होंने विलाज वगएरा बनाए रहे तो वो ट्रांस्टरिंग ऑफरिटी नहीं हुआ ना इसका मतलब अगर वो ट्रांस्टरिंग ऑफरिटी इसमें दो चीजें अगर वह ट्रांस्टरिंग ऑफरिटी है टांसफर करने का अथ्व करणुआ तो ट्रांसफर कर रहा है लेकिन वह लीगल भाउंडे क्रिएट करता है कि यार यह कि यह और इसके पास ऑफॉरिटी है भी के नहीं प्रॉपर्टी ट्रांसफर करने की पता चला कल को यह गई प्रॉपर्टी गवर्मेंट की निकलिक तो यह चीज़े रेड अलर्ट आपको जारी गाती है अब इसके लिए जोने एक एड्जूडिकेशन होती है उसका एक लंबा चौड़ा प्रोसेस होता है वेल्यूएशन अपॉइंट वेल्यूएशन अपॉइंट होता है वह बाकायदा पूरी वेल्यूएशन करता है लेकिन इस प्रॉपर्टी की जो है वह वैल्यू इतनी नहीं है इस प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन से कम है लेकिन फिर भी आपको टेक्स जो देना है हां बात आती है कि मैं वैल्ट में उसको किस वैल्यू पर इंकॉर्परेट करेंगे उस एक्च्वल वैल्यू पर जो के विया रेट से कम है लॉंग विच सपोर्टिंग एविडेंस के वह आपने जैडिटिकेशन अथोरिटी से सर्टिफिकेट लिया है आफ्टर वेल्यू लीष्यं करवाके फायदा हो दूवें फायदा ना व्यूंख एक प्रलटी है उसकी एक्ष्य वैल्यू बन रही है दस करोड ठीक है लेकिन उसकी ros अच्वाइव incorot ordinance खरीद घ्राइं तैंसमें इस पर देरा हूं दस करोड पर तो मुझ्झे यह पूछर की कि यह तुम्हारे पास तो दस करोड है नहीं तुम्हें 0600 कि प्रोपरटी कहां से खरीड रहां पर प्रिये करवाया जाता है due process due diligence करवाई जाती है valuation अब करवाई जाती है तो रजिस्टार से certificate लिया जाता है तो रजिस्टार भी वो certificate इसी बेस पे देता है कि फलाना valuation agency की report की पे ठीड्यव कि वेल्यू जुए वह वी किछ लेके ए लेकिन पेटियो जो टौपरटी की जो वह ट्रांसफर होगी चांसर की साथ की जो किख बादे चिए वह उससे बहुत रजिस्टर रैस्ट इनपी और क्या है शाघंवर्पर किया सब्सक्राइब के अलावा तो वह किस पे किस मेस पे पेलुटा है यो एक्डूल गयुक्सतों कैसा जात करो फेकित देखें वो जब बिल आया था ना तो बिल में यह था कि वन कैपिटल एसेट सेल्फ ओन्ड बार नहीं बिजनिस के लिए तो अलग से है एक था कि सेल्फ ओन्ड था सेल्फ ओन्ड का मतलब यह था कि अगर मेरे पास चार फ्लैट है ठीक है चार यह एक प्लॉट है और तीन दो प्लॉट है दो फ्लैट है तो सेल्फ ओन्ड का मतलब यह था कि मैं सिर्फ फ्लैट जिसके मैं रह सकता हूं उसी को मैं एक्स्क्रूट कर सकता था जो अब यह था कि अगर मेरे पास खाली प्लॉट है वह बड़ी अमाउंट आए तो उसको मैं एक्स्क्रूट नहीं कर सकता था अब मेरे पास किया मेरे पास इम्मोबल प्रॉपर्टी पर है गाडियों पर नहीं है अब मेरे पास एक दो दो फ्लैट है और दो प्लॉट है मैंने क्या किया एक जो बड़ा प्लॉट था ना दो करोड़ का उसको मैंने एक्स्क्रूट कर दिया कि और अगे जाए कि एक मिनट ना यह इसको देखो कि दो प्लॉट है दो फ्लैट है एक बड़ा प्लॉट जो था जो बड़ी वैल्यू का था दो करोड़ का मैंने उसको दिखा दिया कि अब जो पीछे रहे गए क्या एक प्लॉट दो फ्लैट वह मैंने उपर कर दिया अब उनकी वैल्यू बंती यह दो करोड़ पैंतालिस लाग कि नाइकरोड से कम में 25 मिलियन से कम है कोई टैट्स नहीं एक्सेट्स की वैल्यू 25 मिलियन से एक्सीड होनी चाहिए आप्टर एक्स्क्लूजन आप्टर एक्स्क्लूजन 25 मिलियन की वैल्यू बनने चाहिए यह देखो नहीं यह वन कैपिटल एसेट ओंड बाइदा रेजिएंट परसन कैपिटल एसेट चाहे कमर्शल हो एक इक्सलूद ओ गया दूसरा कौन और इस वाले इन पो गया इनीोपरटी फरं विच इंकम फ्रं पोपरटी अगर आपने यह रेंट हो गया और यह दूसरा क्या जो फिर्स्टियर ऑफ पर्चेश 236 के वेर्द फैर मार्केट वैल्यू ऑफ कैपिटल एसेट इन एग्रिगेट एक्स्क्लूदिंग अपने अपनी सारी प्रॉपर्टीज लिस्ट की निकाली फिर उसके बाद आप निकाल दो यह वाली यह वाली फैक्ट्री इस पर बिजनिस हो रहा है यह निकाल दो यह वाला फ्लैट रेंट पर दिया हुआ इसको निकाल दो पीछे बजगे चार उपन ब्लॉट्स उनकी एक्वियार वैल्यू अगर पच्चिस मिलियन से ज्यादा है तो उस पर टेक्स लगेगा अदर्वाइस सब क्या अब देखो यह किसके पास है यह क्या है तो कुछ हद तक इनकी बात सही है कि हाई वर्थ इंडिविज्विज्व अब देखा जाए तो कि यहां कराची में एक अच्छे लाके में टू-बैड का जो फ्लैट ए टू-बैड डॉयंग वह यह कि दौट रोड लगा तो चलो वह तो कैपिटल एसेट में आपका पर टेक कैपिटल एसेट में एक जंड़ गया दूसरी अगर आपके पास अगर आपने पर दिय है तो एक्स्क्लूड हो गए अगर सबसे में को कर साना वह को था यह जो प्लॉट्स में जो ट्रेडिंग ओर भी है ना इसको डिस्कुरेज़ गया किश्कुल अ इसका यह प्रिंसिपल अब्जेक्टिव यह था यह जो प्लॉट इतने महंगे महंगे हो गया है वो जंगल ब्याबान स्कीम 33 में स्कीम 45 में 120 गस का प्लॉट कितने गाए दो करोड़ था जहां पर कुटे भॉंक रहे होते हैं आपके बंजर जमीन एक करोड़ करोड़ का प्लॉट एक सो बीस गस्का यह क्यों है कि सारा ब्लैक में यहां पास पर इस कि अच्छा बिल्डर और जब्लोपर के पास प्रॉपर्टी एन उसके ओपर भी अप्लाई नहीं होता शच परसंस आर बढ़ सूब्जेक्श परसंस अर बढ़ सब्जेक्शन डिर्डर इस अच्छो अट्रिशन पर्पर इस सब्चेन आप इसमें मजीब एडिशन या दिलीशन कर सक्ति है फेडरल गवश्कियों अब उसकी मज़ियोग अब इन इस सेक्षिन जो आप इमोबल प्रॉपर्टी की बात कर रहते हैं कहां लिखा वह यहां पर है कैपिटल एसेट को डिपाइन कर दिया लिए capital asset means property of any kind held by a person whether or not connected with a business but does not include but does not include any stock in trade consumable store or raw materials held for the purpose of business any share stocks or securities any property with respect to which the person is entitled to a depreciation deduction under section 22 or amortization deduction under section 24 or any movable asset not mentioned in clause 1, 2 or 3 अगर आप सिर्फ ट्री तक पढ़ें तो जहन में आता है यार गाड़िया वो तो capital asset है यहां पर नीचे क्या कर दिया एनी movable asset we will asset matter सारा कुछा सबस्पोशी निकल लिए तो क्या बचा एक immovable property रह गया एक लेकिन आप य अब य यहां एक्स तर में और फ्रको यहां क्या ज़र्शन इतना गुमाा फिरा के लिखने की इतना गुमा फिरा के लिखने की जरूरत यह थी कि अगर अभी से सब पर लगा देते तो इस खाली सिर्फ इम्मोबल प्रॉपर्टी पर यह लगाया है तो क्या हशर हुआ हुआ इतना शोर शराब है बाद मा इस्ता इस्ता यह वाला क्लॉस फोर रटा दिया आगे सारे मोबल एसेट्स अगर अभी सिर्फ इम्मोबल प्रॉपर्टी कर्द कह देते हैं अभी सिर्फ इम्मोबल प्रॉपर्टी कहते हैं जो शोर अभी मच रहा है वही शोर शायद मचता ठीक है बाद में नेक्स यहर में अगर किसी और एसेट पर भी लगाना होता तो एड करना पड़ता क्या करना पड़ता अगर देखो कोई चीज एड होगी ना तो हाइलाइट होगा इस पर भी टेक्स लग गया इसमें सबसे इसमें सबसे बड़ा इश्यू तो यह भी यह पता है जो यह इसकी पीछे इनों में अपना रैशनेल किया दिया है एफबी आरे या फाइने व फाइनेश्टि आपने सब्सक्राइब करते इसका सब्सक्राइब यह दिया है कि यह जो लोग प्लॉटों में इंवेस्ट कर देते हैं और जिनों ने वह पता नहीं पचास साल पहले प्लॉट दिया लिया था दीस हजार पच्छेस जार का आज वह 25-30 करोड का हो गया है तो टेक्स पेर जो है उसको इतना बेनेफिट है ना अभी वह उसने बे परशन्ट का 25-30 एफेक्टिवली वन परसंट पहले आपको एफबी र वेल्यू निकालनी एसेट की इस एप्टिव वेल्यू का पाइव परसंट आप इंकम बनाने वे उस इंकम का 20 परसंट तो इंफेक्टिवली आपकी जो एसेट है उसेट का वन परसंट अभी भी है अभी भी है एक्सिंशन में ना वो आपको फोर्ट सेकंड शिडियूल में मिलेगा पार्ट फॉर अगर आपने पर्स एलॉटी है और आपके पास इसके लावा और कोई प्रॉपर्टी नहीं और अपनी लाइफ में फ़र्स मिसाल के तोर पे तो आपने आपने अपनी लाइफ में फर्स टाइन प्रॉपर्टी पर चेश किए अपने जाव एक्सक अगोगा होगा तो ऑप लाइफ में पर्स टाइम अगर आपने कोई प्रॉपर्टी पर्चेस की है और इसको जब आप पेचेंगे और इसके अगर कोई कैपिटिल गेन होगा तो यह पार्ट फॉर ऑफ सेकंड शुडियों के सारे क्लॉज इस पड़ें कही ना कहीं आपको मिलेगा लेकिन लिखने पा और ऑर अबिलेज लिखने का और ऑुछउन स्के लेझ पर अपनेष प्रवर अबर मिले नू इन क्यू बॉज जर वट का लिखने के तॉ सेपरेट वामोग्ज चलो जी और कोई सवाल तेकिन अब हमारे पास टाइम नहीं है वामोग्ज बाइम टाइम प्राइम नहीं हमारे पास पास बाइम नहीं है